जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। स्वागत है भाई आप सभी का। उम्मीद करते हैं आप सभी बढ़िया होंगे और सभी बढ़िया होंगे मतलब आप भी बढ़िया होंगे, वो भी बढ़िया होंगे, ठीक है। और बढ़िया तरीके से सभी की जो तैयारी है वो चल रही होगी और बहुत ही बढ़िया आप लोग प्रयास कर रहे होंगे अपने परीक्षा को लेकर, क्योंकि अब तो समय का जो प्रेशर आप लोग को फील हो रहा होगा, एक एक मिनट की कीमत आप लोग बेहतर से समझ रहे होंगे। और अभी तो ऐसा लग रहा होगा बाप रे ये भी कंप्लीट करना है, वो भी कंप्लीट करना है, वो भी कंप्लीट करना है, क्योंकि अभी जो मिश्रा जी के ऊपर हम प्रेशर देख पा रहे हैं, मतलब इतना प्रेशर हमने कभी नहीं देखा। तो अगर मिश्रा जी के ऊपर में इतना प्रेशर है तो सोचिए आपके ऊपर में कितना प्रेशर हो रहा होगा। थोड़ा सा मैथ्स भी कर ले, जीएस भी कर लें, ये भी कर लें, यार ये बाकी रह गया, वो बाकी रह गया। तो भाई इतने समय में हम आपको बस एक ही बात बोल पाएंगे, ज़्यादा लोड मत लेना, ठीक है, नहीं तो ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में खिचड़ी बन जाएगी, ठीक है। <clears throat> समझ रहे हैं ना बात को लेके, तो ऐसा नहीं करना है, शून्य की भांति अपने आप को नहीं बनाना है, एकदम स्थिर रखना अपने दिमाग को और बढ़िया से पढ़ाई करनी है। बाकी आज का बड़ा प्यारा सेशन हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, discount यानी बट्टा। और भैया ये ऐसा टॉपिक है जिससे सवाल पूछे जाते हैं बढ़िया लेवल के, प्रॉफिट एंड लॉस से ज़्यादा खतरनाक लेवल के क्वेश्चन आपके discount में बनते हैं। तो आज की टॉपिक में हम आपको discount भी कराएंगे और साथ में यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप लोगों के लिए जो है बेईमान दुकानदार भी कराएंगे, समझे ना। आ जाइए, चलिए दीजिए सर एक बार। तो जल्दी से एक बार वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए हर जगह पे, सभी लोग हमारे साथ में जुड़ जाएं, सभी बच्चे जो हैं यहाँ पे आ जाएं, ठीक है। फटाफट भाई शेयर कर दो जल्दी से, जल्दी से आ जाओ भाई, लाइव आ जाओ, फटाफट आ जाओ और हर जगह पर वीडियो को शेयर कर दो, ठीक है। थोड़ा सामाजिक हित करते हैं, सभी का भला करते हैं और थोड़ा सा कंपटीशन और बढ़ाया जाए, तभी तो मज़ा आएगा ना यार अपना लेवल चेक करने का। क्योंकि देखो पेपर के कंपटीशन को तो रोक नहीं पाओगे भाई, पेपर में जो कंपटीशन होना है वो तो होना ही होना है, ठीक है। चलो आ जाओ। तो ये हमने पूरा का पूरा चौदह टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। आज हमारा पंद्रहवा दिन है और अगले एक हफ्ते में आपका ये प्यारा सा सेशन को अलविदा कहना पड़ेगा हमें, क्योंकि बस छः दिन का टॉपिक और बाकी है।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया मेरे भाई। आइए तो आगे बढ़ते हैं और आगे सभी सवालों को आज हम देखते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे मेरे भाई क्या, discount. और बड़े प्यार से आज मैं पढ़ाऊंगा, अच्छे से मेरी सारी बातों को सुनिएगा, सीखिएगा, ठीक है। यकीन मानिए बहुत कुछ आज नया सिखाने वाले हैं हम आप लोगों को, ठीक है, जो जीवन में बहुत काम में आने वाला है। तो पहली बात होता है यहाँ discount. discount मेरे भाई होता क्या है? देखिए, जब भी किसी वस्तु की कीमत को कम करने की बात आती है तो उसी को हम क्या बोलेंगे, discount बोलेंगे। हम लोगों की आदत क्या है, हम कोई वस्तु खरीदने गए और वहाँ जाके ज़बरदस्ती का मतलब अगर discount नहीं भी हो तो हम क्या बोलेंगे, नहीं भैया ऐसे नहीं, कुछ तो दो, कुछ तो कीमत कम करो। सब्जी वाले से भी कितनी भी सब्जी ले लो, जब तक धनिया और मिर्च फ्री में ना मिले भैया मज़ा नहीं आता है, दिल को सुकून नहीं मिलता है। तो वो धनिया मिर्च जो है वो discount होता है सब्जी वाले की तरफ से। लेकिन अगर आप कपड़े की दुकान पे गए तो ऐसा थोड़ी है यहाँ पे कि आपको जो है बनियान गिफ्ट कर देगा, लो भैया ले जाओ, वो discount नहीं होता है, ठीक है। आर्टिकल का गिफ्ट करने का discount वो एक अलग कंसेप्ट है, उसको भी हम लोग तरीके से पढ़ेंगे। लेकिन मेन कीमत को कम कराना वो सबसे बड़ा discount होता है, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ बात करेंगे तो देखिए, सबसे पहला शब्द हम पढ़ते हैं इसके अंदर में एमपी। एमपी का मतलब हो गया यहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, बिल्कुल भी नहीं, मार्केट प्राइस होता है। क्या होता है मेरे भाई यहाँ पर मार्केट प्राइस होता है, यानी एक तरीके से अंकित मूल्य, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया तो अंकित मूल्य हो गया। किसी भी चीज़ का मतलब यहाँ पर जो भी कीमत उसके ऊपर में अंकित होगा वही उसका अंकित मूल्य कहलाएगा। जैसे अभी फरवरी का महीना चल रहा है और हमारे मिश्रा जी कल गए थे डेयरी मिल्क सिल्क लेने, और अभी से ये पूरी प्लानिंग में लगे हुए हैं कि सात दिनों का जो त्यौहार है वो हम कैसे मनाएं। रोज़ डे के दिन रोज़ की व्यवस्था कर रहे हैं, चॉकलेट के दिन चॉकलेट की व्यवस्था कर रहे हैं। एक बहुत मुश्किल से जो मन्नतों के बाद में इनकी जो दुआ कबूल हुई है वो पूरी रहे, कायम रहे, ठीक है। तो जब ये मार्केट में गए और जब इन्होंने डेयरी मिल्क सिल्क का पूछा कितने का था मिश्रा जी बड़ा वाला, एक सौ पचासी रुपये का, ठीक है, हाँ एकदम। और वो भी यार नया वाला आ रहा है ना, हार्ट करके मतलब लेकर आए थे, दिखा रहे थे। तो इन्होंने कहा कि सर उसके ऊपर में कितना रुपया लिखा हुआ था, रुपीज़ वन एटी फाइव करके। अब जो उसके ऊपर में लिखा हुआ है यहाँ पर वन एटी फाइव करके, तो वो उसका क्या हो गया, अंकित मूल्य हो गया। वो उसका क्या हो गया मेरे भाई, अंकित मूल्य। उसी को हम क्या बोलते हैं, तो मार्केट प्राइस बोलते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर दुकानदार जो है कुछ discount यहाँ पे इनको दे दे, ठीक है। हालांकि चॉकलेट वॉकलेट पे discount मिलता नहीं है, लेकिन जब इन्होंने अपनी कहानी दुकानदार को सुनाई तो वो भी बेचारा बहुत एकदम जो है भावुक हो गया, बोला कि देखो दूसरों को देते नहीं है discount, लेकिन आपको दे देंगे, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर वन एटी फाइव का नहीं, मान लेते हैं ये वन एटी रुपीज़ का यहाँ पर सामान था, और दुकानदार ने कहा जाओ भैया हमारे तरफ से जो हम कुछ नहीं कमाएंगे तुमको दस परसेंट का discount दे देंगे। क्या दे देंगे, दस परसेंट का discount दे देंगे, यानी उसकी कीमत को क्या करना, कम करना। तो discount देने के बाद में, बट्टा देने के बाद में दुकानदार ने जिस कीमत पर इनको बेचा वो हमारा कहलाता है सेलिंग प्राइस, यानी क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य। और जिस कीमत पर हमारे मिश्रा जी ने खरीदा वो हमारा क्या हो जाता है, तो कॉस्ट प्राइस हो जाता है, यानी हमारा क्या हो जाएगा तो मेरे भाई क्रय मूल्य, ठीक है। तो समझिए इस बात को लेकर।
तो ये हमारा क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा। अब जैसा मैंने आपको समझाया, मार्केट प्राइस का मतलब अंकित मूल्य, जो कीमत में कमी हो गई उसे discount बोलते हैं, और उसके बाद में जितने में बेचा गया उसे हम क्या बोलेंगे, तो विक्रय मूल्य बोलेंगे। अभी आप देखेंगे कि अलग अलग वस्तुओं के ऊपर में जब कीमत को कम किया जाता है तो कैसे हम उसकी सेलिंग प्राइस को निकालते हैं और किस तरीके से हम उनके सभी बातों को जानते हैं, वो सारी बातें जो है आप लोग समझने वाले हैं। ठीक है, तो अभी एकदम छोटू मोटू क्वेश्चन के साथ में हम शुरुआत करते हैं और पहले मेरे तरफ से एक सवाल ले लीजिए। मान लीजिए किसी वस्तु का अंकित मूल्य यहाँ पर कितना है, तो वही मिश्रा जी का चॉकलेट का दाम ले लेते हैं एक सौ अस्सी रुपये, और दुकानदार ने इनको discount दिया है दस परसेंट का, तो बताइए यहाँ पर दुकानदार ने इनको बेचा कितने में, दुकानदार ने इनको बेचा कितने में है भैया। तो आप बोलेंगे कि सर देखिए कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, तो हम यहाँ पर हंड्रेड वाले मेथड का ही इस्तेमाल करेंगे। हम दो तरीके से इसे बना सकते हैं। देखो अगर डिपेंड करता है मेरे भाई ये discount का जो परसेंटेज है, ठीक है, परसेंटेज आपके दो प्रकार के होते हैं, हमने आपको पहले भी बता रखा है। तो अगर यहाँ पर परसेंटेज कुछ ऐसे मिल जाए, एक परसेंट, दो परसेंट, ठीक है, तीन परसेंट, और ये सारा का सारा, और दूसरा मेरे भाई अगर बट्टे में हो जाए, जैसे सोलह सही दो बटे तीन हो गया, उसके बाद में ग्यारह सही एक बटे नौ हो गया, ऐसे कर करके, तो अगर ऐसे वाला होता है तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर हंड्रेड वाला मेथड लगा सकते हैं, ठीक है, या फिर आगे चल के किसका प्रयोग कर सकते हैं, तो आगे चल के मेरे भाई सक्सेसिव का प्रयोग कर सकते हैं कि भैया हम इसको बनाएंगे तो सक्सेसिव से बनाएंगे। लेकिन अगर वहीं पर बात आती है कुछ ऐसे फ्रैक्शन वाले की, तो आप लोगों को अच्छे तरीके से पता है हम किसका इस्तेमाल करते हैं, तो रेशियो मेथड का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं भाई, तो रेशियो मेथड का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो ये एक नॉर्मल discount है, नॉर्मल discount है तो हम क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर एक सौ अस्सी रुपये ये हमारा क्या है, मार्केट प्राइस है, अंकित मूल्य है, यानी अपने आप में ये कितना है, तो सौ परसेंट का दाम है। जैसे सीपी अपने आप में सौ परसेंट होता है, वैसे ही यहाँ पर मार्केट प्राइस अपने आप में कितना होता है, सौ परसेंट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर उसमें दस परसेंट की कमी कर दी गई, तो सौ परसेंट के समान में दस परसेंट की कमी, तो बिकेगा कितने में, नब्बे परसेंट में। बिकेगा कितने में मेरे भाई, तो नब्बे परसेंट में यहाँ पर, ठीक है। जीरो से जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म, अठारह का नौ गुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर यहाँ पर जो है एक सौ बासठ रुपये, यानी दुकानदार ने कितने में बेचा, एक सौ बासठ में, और इन्होंने खरीदा कितने में, एक सौ बासठ में। समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो ऐसे ही यहाँ पर जो है वो सारे के सारे सवाल आपके बनते चले जाएंगे और आपको यहाँ पर उससे सीखना है, ठीक है, अलग अलग वैल्यूज़ को कैलकुलेट करना है। चलिए आइए सबसे पहला सवाल आपके लिए, और जीडी का हमारा ये सवाल है, समझिए क्वेश्चन में क्या कहा है। क्वेश्चन में दोस्त यहाँ पर बोला गया है कि एक टेलीविज़न चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये में उपलब्ध था, दिवाली के सेल के दौरान उसकी कीमत घटकर ग्यारह हज़ार आठ सौ नब्बे हो गई, तो बताइए छूट का जो परसेंट है, जो discount का परसेंट है, वो कितना है।
जो हमारा discount का परसेंट है वो कितना। काफ़ी बच्चे कह रहे हैं बफरिंग हो रहा है, ऐसा नहीं है, आप लो क्वालिटी में देखो मेरे भाई बफरिंग नहीं होगी। काफ़ी बच्चों का कहना है sir buffering buffering buffering. Sir check करिए एक बार, वाकई में बफरिंग हो रहा है क्या? चेक करिए बफरिंग हो रहा है क्या? सभी बच्चों का कहना है बफरिंग हो रहा है, एक बच्चा नहीं काफ़ी सारे बच्चे कह रहे हैं कमेंट बॉक्स में बफर बफर। मुझे नहीं लग रहा मेरे भाई बफरिंग हो रहा है, हमें नहीं लग रहा है यार कोई बफरिंग हो रहा है। हो सकता है कुछ बच्चों के यहाँ नेट की समस्या हो तो बफरिंग हो रहा हो। ठीक है, बहुत बढ़िया, कोई बफरिंग नहीं हो रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ठीक है, आइए चलिए। तो हमने यहाँ पर कहा एक टेलीविज़न अवेलेबल है चौदह हज़ार पाँच सौ में, यानी उसके अंकित प्राइस हमारी कितनी है, मार्केट प्राइस हमारी कितनी है, फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है भाई। ठीक है, और उसके ऊपर में जो हमने बेचा है वो हमने बेचा कितने में है, ग्यारह हज़ार आठ सौ नब्बे में हमने बेचा है। ठीक है, तो बोला गया discount का परसेंट कितने का है। अगर आपको discount का परसेंट निकालना है तो इसके लिए आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा discount upon M P into hundred. जैसे प्रॉफिट और लॉस को निकालने के लिए आप बट्टे में सीपी को लेते हो, तो वैसे ही discount को निकालने के लिए आपको बट्टे में क्या लेना होगा, एमपी। हमेशा बट्टे में उस चीज़ को लेते हैं जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, जिसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती हम उसकी वैल्यू को काउंट नहीं करते हैं। तो अगर हम बात करें तो हमने discount कितने का लिया, चौदह हज़ार पाँच सौ में से हम इसे घटा देते हैं। तो चौदह हज़ार पाँच सौ में से जब हम इसमें से घटा देंगे मेरे भाई तो ये हमारा हो जाएगा कितने के करीब में, तो हम बोलेंगे सर देखिए इसमें से आप इसे घटाइए, एक सौ दस अगर आ जाता है इसके पास में बारह हज़ार और पच्चीस सौ और छब्बीस सौ दस रुपये, टू सिक्स वन ज़ीरो का इतने का discount है। जब हम इसमें से इसको माइनस करेंगे तो टू सिक्स वन ज़ीरो आएगा, बट्टे में मेरे भाई कितना हो जाएगा तो वन फोर्टी फाइव हो जाएगा, मतलब इतना हो जाएगा, और इंटू कितना करेंगे तो इंटू हमारा हंड्रेड हो जाएगा। तो ये हमारा होगा कि इतने का discount इतने के ऊपर इंटू हंड्रेड। यदि आप देखेंगे तो दो ज़ीरो से आपका दो ज़ीरो ख़त्म, और अगर हम इसको एक सौ पैंतालीस से काटने की कोशिश करेंगे तो एक सौ पैंतालीस से हमारा एक बार में, ठीक है, और उसके बाद में यहाँ पर ये कितना हो जाएगा तो बोलोगे सर ग्यारह सौ साठ, आठ पच्चीस चालीस हो गया, और आठ चौके बत्तीस और चार छत्तीस, तीन ग्यारह, और ये आठ बार में जाएगा। यानी कुल मिलाकर जो discount का परसेंटेज निकल कर आएगा वो कितना परसेंट निकल कर आएगा, तो बोलेंगे गुरुजी अठारह परसेंट। कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार।
क्लियर हो गया ये बात यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोला गया है, पढ़िए। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया यदि एक वस्तु का विक्रय मूल्य नौ सौ रुपये है और जो discount है वो चालीस परसेंट का है तो उसका अंकित मूल्य क्या होगा। ऑन सेलिंग एन आर्टिकल, देखो सेलिंग प्राइस आर्टिकल का कितना है, नौ सौ रुपये है। discount हमारा कितने का है, चालीस परसेंट का है। तो जो हमारा मार्केट प्राइस होगा वो कितने का होगा। यार बफरिंग बफरिंग इतना ज़्यादा बफरिंग कैसे हो रखा है, कैसे पॉसिबल है। ठीक है, एक बार हम लोग चेक करते हैं, रुक जाइए मैं चेक करता हूँ एक बार में कि कैसे इतनी बफरिंग आप लोगों को आ रही है। क्या अभी बफरिंग हो रहा है या अब यहाँ पर जो है वो सही हो चुका है? ठीक है, बताइए जल्दी से, क्या अभी भी इशू आ रहा है? ठीक है, सही है, नो इशू है, नो बफर, ओके हो गया, ओके हो गया, ठीक है। चलिए अब आ जाओ मेरे भाई, यहाँ पर सवाल हम लोग देखते हैं, सवाल बढ़िया तरीके से समझते हैं, ऑल क्लियर हो चुका है। चलिए सवाल देखिए, एक वस्तु का विक्रय मूल्य नौ सौ रुपये है और बट्टा हमारा चालीस परसेंट का है तो अंकित मूल्य कितना होगा। सेलिंग प्राइस हमारा कितने का है, तो सेलिंग प्राइस हमारा मेरे भाई नौ सौ रुपये का है। उसके बाद में अगर हम बात करेंगे discount हमारा कितने का है, तो चालीस परसेंट का है। तो क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया, मार्केट प्राइस हमारा कितने का होगा। मैंने आपसे कहा देखिए क्या दिया गया, सेलिंग प्राइस यहाँ पर ये नौ सौ, ये विक्रय मूल्य है, तो हम इसे कितना परसेंट घोषित करेंगे, बोलेंगे सौ परसेंट का सामान है, चालीस परसेंट का discount है, यानी ये कितने की वैल्यू है, तो साठ की। और हमें पता किसका करना है, तो मार्केट प्राइस, यानी हमें सौ का मान पता करना है। हमें किसका मान पता करना है, तो सौ का मान पता करना है। अगर हम जीरो से काटे तो जीरो बार में, छः से काटे तो पंद्रह बार में, तो उत्तर हमारा कितना आएगा, तो पंद्रह सौ जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर आएगा। Option number B for Baahubali बिल्कुल हमारा सही उत्तर है।
Option number B for Baahubali जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है भाई, ठीक है। आइए चलिए धीरे धीरे सीखेंगे, सभी सवालों को आगे बढ़ेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए आप लोग क्या बोला गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन में कहा गया किसी सेल में एक विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट का discount के साथ उपलब्ध है। <coughs> सॉरी, यदि इस इत्र का मूल्य इतना है तो इसका विक्रय मूल्य कितना है। In a sale perfume are available with twenty five percent discount. अगर मेरे भाई परफ्यूम का प्राइस सेल में हमें इतना पड़ा है तो सेलिंग प्राइस जो है मेरे भाई, ठीक है। आइए सवाल को पढ़िए सर, अभी बफरिंग हो रहा है। हम्म, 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 ठीक, चलिए बढ़िया है ना, आप सब दिख रहा है ना, ओके है ना। तो बोला गया किसी सेल में एक इत्र का विक्रय मूल्य पर 25% की छूट दिया गया है, यानी sale perfume available discount of 25% on the selling price, उसके सेलिंग प्राइस पर 25% का discount है। ये जो discount है ये मार्केट प्राइस के ऊपर में नहीं है, ये सेलिंग प्राइस के ऊपर में है, विक्रय मूल्य के ऊपर में है, ठीक है। और बोला गया price, if the price of the perfume in the sale is rupees इतना, यदि यहाँ पर तो what is the selling price of the perfume, ये हमारा अवेलेबल है। पहली बात, यहाँ जो discount मिला है आपको, ये आपको कितने का मिला है, पच्चीस परसेंट का, और ये पच्चीस परसेंट का discount मतलब यहाँ पर वन बाई फोर। बट ये जो discount है ना, ये देखो, ये discount की वैल्यू है और ये हमारा किसका वैल्यू है, सेलिंग प्राइस के ऊपर में, क्योंकि क्वेश्चन में बहुत ही स्पष्ट रूप से हमसे ये बात बोल दिया गया है कि जो भी हम आपको discount दे रहे हैं वो हम सेलिंग प्राइस के ऊपर में दे रहे हैं। किसके ऊपर में दे रहे हैं, तो विक्रय मूल्य के ऊपर में हम दे रहे हैं, ठीक है। तो ये जो discount मिला है सेलिंग प्राइस के ऊपर में, यानी सेलिंग प्राइस हमारा कितना है, इतना है। तो आप मुझे एक बात बताओ, अगर हमारा सेलिंग प्राइस कितने रुपए का है, चार यूनिट का है, उसमें एक रुपया का discount था, तो मार्केट प्राइस कितना रहा होगा, तो बोलोगे गुरुजी मार्केट प्राइस हमारा पाँच रुपये रहा होगा। मार्केट प्राइस हमारा कितना रहा होगा, तो बोलोगे गुरुजी पाँच रुपये का रहा होगा, ठीक है। समझ रहे हैं इस बात को या नहीं समझ रहे हैं? किसी सेल में इत्र के विक्रय मूल्य पर 25% छूट के साथ उपलब्ध है, यदि सेल में इस आ, मतलब 25% विक्रय मूल्य पर 25% की छूट के साथ उपलब्ध है, यदि अगर हम बात करें सेल में इत्र का मूल्य हमारा इतना है, तो यहाँ पर इत्र का विक्रय मूल्य हमारा कितना होगा, हमें यह बताइए। अब आप मुझे यहाँ पर यह बताइए, जो 6873 है ये हमारा किसका मान है और हमें कितने का मान पता करना है। जल्दी से बात बताओ मेरे भाई, यहाँ पर ये कितने की वैल्यू और हमें कितने का मान पता करना है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। ये कितने की वैल्यू और हमें कितने का मान पता करना है।
चलिए नाइन वन सिक्स फोर, बहुत शानदार बच्चों यहाँ पर आप यहाँ बताइए, ठीक है। तो बोलेंगे सर देखिए यहाँ पर ये जो है discount दिया गया है वो सेलिंग प्राइस के ऊपर में है। Discount is equal to twenty five percent of the selling price, समझ रहे हैं बात को लेकर, यानी सेलिंग प्राइस इतना है तो उसमें एक का discount, मतलब ये कितने का मान है, तीन का, और जो पता करना है वो कितने का मान पता करना है, चार का। हमें मार्केट प्राइस से भी कोई मतलब नहीं है, हमें मार्केट प्राइस से भी कोई मतलब नहीं है। तीन से काटेंगे दो बार में, तीन से काटेंगे दो बार में, और उसके बाद मेरे भाई नौ बार में, फिर उसके बाद यहाँ पर एक बार में, ठीक है। कोई दिक्कत की बात, चार से एक बार में, नौ चौके छत्तीस, चार दूनी आठ एक नौ, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा कितना, सही है ना, चार हो गया, नौ चौके छत्तीस, आठ तीन एक ग्यारह हो गया हमारा यहाँ पर, और उसके बाद में यहाँ पर हो जाएगा nine one six four, option number जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। अब आप यहाँ बोलेंगे सर ये कैसे हो गया, क्या हो गया, क्यों आपने तीन से डिवाइड किया और क्यों आपने चार से मल्टीप्लाई किया। मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर पहले वो परफ्यूम चार रुपये में बिकता था तो अब उसके ऊपर में एक रुपये का discount अभी चल रहा है, समझ रहे हैं मेरी बात को लेकर, उसमें एक रुपये का discount चल रहा है, इसलिए जो ये कीमत है वो कितने की है, तीन की है। तो पहले वो परफ्यूम कितने में बिकता था, तो पहले वो परफ्यूम चार में बिकता था। वही मैंने चार बार सवाल को पढ़ा आपके लिए, ठीक है, कि आज के समय में जो discount दिया जा रहा है वो सेलिंग प्राइस के ऊपर में दिया जा रहा है। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो कि सर इस क्वेश्चन में बताऊं मैं आपको क्या बोला गया है। इस क्वेश्चन में आपसे ये कहा गया है कि सेलिंग प्राइस पर 25% का discount देने के बाद में इतने में है तो उसका सेलिंग प्राइस कितना है। सिंपल सी बात है, यानी सेलिंग प्राइस का मेरे भाई कहीं ना कहीं कितना दिया गया है, 25% का discount, यानी सेलिंग प्राइस यदि अपने आप में 100 है तो उसमें 25 का discount देने के बाद वो 75 में बिका, और सेलिंग प्राइस का 75% ही हमारा 6873 है। सेलिंग प्राइस का 75% की वैल्यू दी गई है, तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस अगर हमें निकालना है तो यहाँ पर यही करना पड़ेगा, दो बार में, ठीक है, दो बार में, नौ बार में, एक बार में। तो सेलिंग प्राइस की जो ओरिजिनली वो अंकित मतलब जो बिक रहा होगा मेरे भाई यहाँ पर, वो हमारा यही होगा नाइन वन सिक्स फोर के करीब में। ध्यान रखना है, आराम से स्पीड बढ़ाऊंगा, टेंशन की बात मत लेना भाई यहाँ पर, ठीक है। धीरे धीरे लेवल को भी बढ़ाएंगे, स्पीड भी बढ़ाएंगे। आइए चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या बोला गया। UP Constable का बड़ा प्यारा सा सवाल है। बोला गया है एक वस्तु पर प्रतिशत छूट क्या है जब 20% और 10% की क्रमिक दो जो है वो discount दिया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर आप इसे मेरे भाई किससे कर सकते हैं, तो आप इसे जो है वो प्रॉपर वे में सक्सेसिव से भी लगा सकते हैं और आप इसे रेशियो से भी लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर दो discount दिया गया और हमें टोटल discount की वैल्यू निकालनी है, हम कैसे करेंगे, तो हम बोलेंगे सर देखिए पहला discount यहाँ पर कितना है, बीस परसेंट का है, दूसरा discount हमारा कितने का है, दस परसेंट का है, टोटल discount हमारा कितने का होगा, ठीक है।
टोटल discount की बात करते हैं तो जो हमारे पास जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, A plus B plus A B upon में कितना होता है, हंड्रेड होता है यहाँ पे, ठीक है। अगर हम बात करें तो पहले देखो दोनों discount क्या होते हैं, नॉर्मली जो आप सक्सेसिव लिखते हो उसके बारे में भी हम बता देते हैं। लोगों को क्या लगता है कि नॉर्मल जो हम सक्सेसिव इंक्रीज की बात करें तो हम यहाँ पर ये फॉर्मूला लगाते हैं A plus B plus A B upon में कितना, हंड्रेड यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद discount के केस में क्या फॉर्मूला लगाते हैं, तो A plus B minus A B upon hundred. But ऐसा नहीं है, ये उड़ कर नहीं आया, इसके पीछे का एक कंसेप्ट है जो हम आपको सिखाएंगे, जो हम आपको समझाएंगे, ठीक है। और वो कैसे आएगा ज़रा वो समझो। तो जनरली क्या होता है कि ये सक्सेसिव का फॉर्मूला होता है, discount का मतलब दोनों का माइनस में होना, minus A minus B minus minus क्या हो जाएगा, प्लस ए बी अपॉन में हंड्रेड हो जाता है, ठीक है। और अगर हम इसमें से माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो ये ए बन जाता है, ये बी बन जाता है और ये हमारा minus A B upon hundred हो जाता है। और ये वाला जो माइनस होता है ना भाई शुरू में, ये discount को व्यक्त कर रहा होता है, इसीलिए कभी भी अगर टोटल discount आपको निकालना है तो आप जाकर ये फॉर्मूला बताते हैं, sir A plus B minus A B upon कितना हो जाएगा, तो A plus B minus A B upon में हंड्रेड हो जाता है। ये फॉर्मूला यूं ही नहीं बना है, इसके पीछे के भी कई सारे राज हैं जो हमने आपको बता दिए, ठीक है। आइए चलिए यहाँ पर सवाल को देखते हैं। तो हमने कहा ये पहला discount, ये दूसरा discount, टोटल हमारा कितना होगा, तो हम यहाँ पर बोलेंगे बोलेंगे सर देखिए ए, फिर हो जाएगा हमारा बी, फिर हो जाएगा minus A into B upon में कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो तीस में से दो गया तो कितना हो जाएगा, तीस में से दो गया तो हमारा अट्ठाईस हो जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारे बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है तो बताइए भाई। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल यहाँ पर देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा है। अगला सवाल जरा देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है। पांच नंबर सवाल में बोला गया है किसी खिलौने का अंकित मूल्य इक्कीस सौ रुपये था, इस पर दो तरह के बट्टे दिए गए तो इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। देखो अब इस वाले सवाल को है ना दो से तीन मेथड से हम इसे कर सकते हैं, बट हमारे लिए जो है वो सबसे बढ़िया क्या रहेगा आप मुझे ये बताइए। सबसे बढ़िया रहेगा सीरीज मेथड। जब आप किसी वस्तु को खरीदते हैं और उसके बाद में एक discount, फिर उसके बाद में एक और discount, उसके बाद में एक और, मतलब लगातार तरीके से सीधा डायरेक्ट आप कहाँ से पहुंच रहे हो, मार्केट प्राइस से सेलिंग प्राइस के ऊपर में, तो वहां पर कौन सा मेथड लगाना उचित रहेगा, तो बोलोगे गुरुजी सीरीज मेथड लगाना उचित रहेगा। या तो मार्केट देकर सेलिंग निकलवाए आपसे, या सेलिंग देकर मार्केट निकलवाए आपसे। आप बोलेंगे सर सीरीज से बढ़िया कुछ भी नहीं है, हमने जीवन में अपना टाइम वेस्ट करना नहीं सीखा है, आपकी वीडियो इसीलिए देखते हैं क्योंकि हमें समझ में आए बढ़िया तरीके से, हमारे सारे कंसेप्ट क्लियर हो। तो जब आप देखते हो तो मेरे भाई यहाँ पर सीखो, समझो, जानो, ठीक है। मेथड तो कई सारे हैं, बट पेपर में टाइम सेविंग मेथड कौन सा होगा, तो सीरीज होगा। क्यों होगा वो भी हमने आपको बता दिया, सीधा पहले से लेकर आखिरी तक जाता है। तो मार्केट प्राइस आपका कितना है, तो इक्कीस सौ रुपये है।
ठीक है, दो discount दिए गए हैं बीस परसेंट के और पंद्रह के, तो सौ रुपये के सामान में बीस का discount तो बिकेगा कितने में, अस्सी में। फिर सौ रुपये के सामान में पंद्रह का discount तो बिकेगा कितने में, पिचासी में मेरे भाई। ये दो discount हमने दे दिया। अब सेलिंग प्राइस की हम बात करें कि ये बिकेगा कितने में, पहले discount के बाद इतने में बिकेगा, दूसरे के बाद में इतने में बिकेगा। अगर हम यहाँ पर देखें तो बोलेंगे दो जीरो से दो जीरो खत्म, बीस से चार बार में, बीस से पाँच बार में, और पाँच से कितनी बार में, सत्रह बार में। मल्टीप्लाई करो मेरे भाई, इक्कीस चौके हो जाएगा चौरासी, चौरासी को सत्रह से गुना करना है। यूनिट डिजिट देखो सात इंटू चार अट्ठाईस आठ, एक ही ऑप्शन में है तो यही हमारा आंसर होगा। क्यों हम उतनी मेहनत करें भाई सबको कैलकुलेट करने की, पागल थोड़ी दिखते हैं परीक्षा के अंदर में कि हम सबको यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। सीधा यहाँ पर यूनिट डिजिट जिसका आठ दिखा है तो वही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। समझ गए ना। आइए चलिए अगले सवाल के ऊपर में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः हमारा। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहेंगे आप लोग, ठीक है, वीडियो के लाइक में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। ऐसा ना हो कि कंसेप्ट्स के दुनिया में इतने खो गए कि वीडियो को लाइक करना ही भूल गए, नहीं करना है, ठीक है। आइए सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर छः में क्या बोला गया, पढ़िए मिश्रा जी क्या बोला गया सवाल नंबर छः में। अट्ठाईस सौ रुपये मूल्य वाले जूते के एक जोड़ी पर एक जूता कंपनी पच्चीस परसेंट और बयालीस परसेंट का दो बट्टा देती है। जूते के जोड़ी का अंकित मूल्य कितना होना चाहिए? A shoe company allow two successive discount of 25% and 42% on a pair of shoe costing 2800, what will be the final selling price? Same काम करना है, वस्तु का अंकित मूल्य दे दिया, दो तरह के discount दे दिए। अब बोला गया कि तुम इसे बेचोगे कितने में, तो भैया कितने में बेचोगे बताओ। तो बोलोगे गुरुजी सामान का कीमत कितने का है, अट्ठाईस सौ का। कीमत इसकी कितनी है, तो बोलोगे सर अट्ठाईस सौ रुपये का है, ठीक है। हमने दो तरह के discount दिए हैं, पहला पच्चीस परसेंट, तो सौ रुपया के सामान में पच्चीस का discount दिए तो बेचेंगे कितने में, पिछहत्तर में। दूसरा discount बयालीस का, तो सौ रुपये के सामान में बयालीस का discount तो बेचेंगे कितने मेरे भाई, तो फिफ्टी एट में। यहाँ पे इतने में हमारा सामान बिकेगा। समझ में आ रहा है बात यहाँ पर। अब जरा इतने के discount में बिकेगा तो बोलेंगे दो जीरो से दो जीरो खत्म, पच्चीस से हमारा तीन बार में, पच्चीस से हमारा चार बार में, चार से हमारा कितनी बार में, सात बार में। तो यहाँ पर अगर आप गुना करेंगे तो आ जाएगा इक्कीस इंटू अंठावन। वापस से यूनिट डिजिट का कंसेप्ट नहीं लगा सकते हैं क्योंकि आठ इंटू एक आठ आएगा जो कि दो दो ऑप्शन में है। हाँ ये चाहो तो डिजिटल सम लगा सकते हो, बट मत जाओ, इतना छोटा कैलकुलेशन है, कर ही सकते हो, ठीक है। तो बोलोगे सर इक्कीस का आठ गुना आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, वन सिक्सटी एट, सोलह पास में रहेगा। और इक्कीस का पाँच गुना कितना होता है, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच और सोलह कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस, यानी बारह सौ अठारह। और बारह सौ अठारह का मतलब कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। आओ कहीं घूमने चले, नौकरी लेने के बाद कहीं घूमने चलें। और आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक करते रहिए, छः हज़ार प्लस जो है लाइव वॉचिंग बढ़ा दीजिए।
आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ करते हैं। अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। हमसे क्वेश्चन नंबर सात में क्या बोला गया है, छोटू मोटू जीडी का एक प्यारा सा सवाल, ठीक है। क्या बोला गया जरा पढ़िए। क्वेश्चन में कहा गया है पंकज एक कुर्सी की बिक्री पर पहले ढाई सौ रुपये की नगद छूट देता है, फिर आठ परसेंट और पाँच परसेंट की दो जो है वो डिस्काउंट हमें प्राप्त होती है। यदि कुर्सी का अंकित मूल्य हमारा बयालीस सौ पचास रुपये है तो दी गई छूट योजना के बाद ग्राहक के लिए कुर्सी का अंतिम मूल्य क्या है। देखिए अगर जैसे मानिए आप किसी दुकान में जाते हैं और वहाँ पर जाने के बाद में आपको दो डिस्काउंट मिलते हैं, एक आपका दस परसेंट का, दूसरा आपका बीस परसेंट का। तो ऐसा नहीं है यहाँ पर जैसे मानो सामान कितने का है, सौ रुपया का है, ठीक है, एक discount दस परसेंट का मिला, एक discount बीस परसेंट का मिला। मान लीजिए दो तरह के बच्चे हैं, एक बच्चे ने पहले इसके ऊपर में दस परसेंट का discount निकाल दिया, तो यानी सौ का दस परसेंट कितना होता है, दस रुपया, दस निकाल दिया तो कितने का बिकेगा, नब्बे का। और तब उसके बाद उसने इसके ऊपर में बीस परसेंट का discount दिया, तो मेरे भाई नब्बे का बीस परसेंट अठारह होता है, अठारह निकाल देंगे तो बचेगा बहत्तर। यानी पहले दस परसेंट का discount दिया फिर बीस का दिया, तो सौ का सामान कितने पे आ गया, बहत्तर पे। वहीं एक दूसरा प्राणी बैठा हुआ है, उसने यहाँ पर क्या किया, सौ रुपये के सामान पे दस ना देकर पहले उसने बीस दे दिया। तो मान लीजिए कि सौ में बीस परसेंट का आप discount देंगे, सौ में बीस कम करेंगे तो हो जाएगा बीस, यानी कितना हो जाएगा अस्सी। और अब उसके बाद में यहाँ पर कितने का discount देंगे, दस का देंगे, तो यानी अस्सी का दस परसेंट कितना हो जाएगा, आठ, तो भी बिकेगा कितने में, बहत्तर में। तो हम आपको क्या सिखाना चाहते थे, यही कि यदि आप discount के ऑर्डर को बदल देंगे तब भी आपके सवाल में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। पहले दस का देके बाद में बीस दे दो या पहले बीस दे के बाद में दस दे दो, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। दोनों केस में सेलिंग प्राइस हमारा सेम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर तीन तरह के discount दिए गए हैं, कुछ पैसा रुपया में दिया गया है, कुछ आठ परसेंट में और कुछ पाँच परसेंट में। तो हमने यहाँ पर कहा कि देखो सामान आपका कितने का था, तो बयालीस सौ पचास का, पहला discount मिल गया ढाई सौ का, तो बयालीस सौ पचास में से ढाई सौ निकाल दीजिए क्योंकि निकल गया discount के रूप में, तो बचा कितना, चार हज़ार रुपये। अब ये चार हज़ार रुपये पर दो तरह के discount मिलने हैं, पहला आठ का, दूसरा पाँच का। तो ऐसे मान के चलो अगर सौ रुपये का सामान है, आठ का discount दे देंगे तो बिकेगा कितने में, बानवे में। और दूसरा यदि सौ रुपये का सामान है, पाँच का discount अगर निकल गया तो बिकेगा कितने में, पंचानवे में। ये बराबर हो जाएगा किसके, तो हमारे सेलिंग प्राइस के, किसके बराबर हो जाएगा, अंतिम मूल्य के यहाँ पे, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए भाई, तीन जीरो से आपका दो जीरो और एक जीरो खत्म, पाँच से काटेंगे तो उन्नीस बार में और पाँच से काटेंगे दो बार में, दो से काटेंगे मेरे भाई दो बार में, यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई वन एटी फोर और इंटू हमारा कितना हो जाएगा, तो वन एटी फोर इंटू हमारा उन्नीस हो जाएगा। क्या यूनिट डिजिट का कहीं मामला बना है, बोलोगे चार इंटू नौ छः की ऑप्शन में है, यही आंसर होगा। तो कई सारे सवालों में कंप्लीट जो है आप एक तरीके से मल्टीप्लिकेशन मत करिए, इक्याई का अंक देखिए और अपने सवालों को हल करिए, ठीक है। पहले पैसे वाला discount हमने निकाल दिया था और उसके बाद में जितना जितना हमें discount दिया गया था वो सारा हमने उनकी वैल्यूज़ को कैलकुलेट किया है।
ठीक है, समझ में आ गया बात यहाँ पे। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और क्वेश्चन नंबर आठ जो है वो हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या है, बड़ा ही प्यारा सवाल। बोला गया सर पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट के डिस्काउंट के बाद में एक वस्तु छः सौ अस्सी रुपये में बेची गई है, उसका अंकित मूल्य क्या होगा। मुझे नहीं लगता भाई इस सवाल का उत्तर मुझे देना चाहिए। सेम तरीके से यहाँ पर अब क्वेश्चन में मार्केट प्राइस बोला गया है तो मार्केट प्राइस को एक्स रुपया मानो, उसके ऊपर में दो डिस्काउंट लगाओ तो निकल कर तुम्हारा चला आएगा सेलिंग प्राइस। तो ये क्वेश्चन मेरी तरफ से रहेगा आप लोगों के लिए होमवर्क यानी गृह कार्य रहेगा और इसका आंसर जो है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। याद रखना इसका आंसर कहाँ पर देना है, कमेंट बॉक्स में देना है। कहाँ पर देना है मेरे भाई, कमेंट बॉक्स में देना है। आइए चलिए, ठीक है, अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और अगला सवाल यहाँ समझते हैं कि यहाँ पर अगला सवाल मेरे भाई क्या होता है। पढ़िएगा जरा अच्छे तरीके से सवाल को पढ़िए, क्या बोला गया है। बलवेंद्र पहले नौ परसेंट और चार परसेंट के दो जो है वो डिस्काउंट देता है, फिर सीसीटीवी कैमरे की बिक्री पर दो सौ अड़सठ रुपये की नगद डिस्काउंट भी देता है। यदि सीसीटीवी कैमरे का अंकित मूल्य पाँच हज़ार है तो ग्राहक के लिए सीसीटीवी कैमरे का अंकित मूल्य क्या है। वही सवाल जो हम आपको करवाएं। मान लीजिए मिश्रा जी आप पहुंचे और कहाँ पहुंचे, कैमरा लेने, एकदम मतलब शादी वादी हो गया आपका, लेकिन थोड़ा सा डाउट हो रहा है कि घर पे कोई आ रहा है जा रहा है, तो आप बोले कि नहीं यार बहुत दिक्कत हो गया, सारा वैलेंटाइन का खर्चा वर्चा हो गया, शादी ब्याह का खर्चा हो गया, और तब भी यहाँ पे जो है कई लोग घर पे आ रहे हैं हमारे नहीं होने के बाद में। नया नया शादी होता है ना तो लोगों को थोड़ी घर की आ, मतलब इच्छा ज़्यादा होती है विजिट करने की, समझ रहे हैं मिश्रा जी। कभी आ, खाना खाने के बहाने, कभी आपसे मिलने के बहाने, और लोग भी बड़े अजीब हैं, जब आप नहीं रहेंगे ना मिश्रा जी, जब आप ऑफिस में रहेंगे ना तभी पहुँचेंगे, अरे मिश्रा जी नहीं है क्या, इसी बहाने थोड़ा मुलाकात हो जाए, समझ रहे हैं ना मिश्रा जी। यहाँ पे तो हमारे मिश्रा जी थोड़े परेशान हो गए, उन्होंने कहा कैमरा वैमरा लगवाते हैं। दुकान पे गए तो दुकानदार जो है बोला कैमरा पाँच हज़ार का है। फिर बोले देखिए भैया जानते ही हैं पुराना संबंध हमारा आपसे है, ठीक है, आप तो हमें शुरू से यहाँ पे जानते हैं कि हम कैसे पर्सन हैं, कितने अच्छे हैं, बताइए बात समझिए। यहाँ पे आपके घर में भी ऐसी स्थिति होती होगी, छोटा भाई समझ के डिस्काउंट दे दीजिए। तो पाँच हज़ार रुपये का सामान था, दो सौ अड़सठ रुपये पहले ही यहाँ पर कम कर दिया दुकानदार ने, अरे ये तो ऑफर में चल रहा है, इतना डिस्काउंट तो हम पहले ही कर देंगे। तो पाँच हज़ार में से दो सौ अड़सठ निकाल दो, कितना हो जाएगा मेरे भाई बताइए मिश्रा जी, फटाफट कैलकुलेशन करिए। चार हज़ार सात सौ बत्तीस, पक्का कन्फर्म है? चलिए बहुत बढ़िया। तो मिश्रा जी पहले ही पाँच हज़ार में से इसको निकाल दिए तो बोल दिए चार हज़ार सात सौ बत्तीस यहाँ पर आ गया। सर ये इतना पड़ गया। अब उसके बाद में जो है यहाँ पर पता चला कि भैया कार्ड वार्ड से पेमेंट करने पे इनको जो है दो डिस्काउंट और मिल गए, एक नौ परसेंट का और एक चार परसेंट का, ठीक है। तो वही वाली बात है यहाँ पे फिर से क्या बोलेंगे, बोलेंगे गुरुजी देखिए सौ का सामान था और हमने डिस्काउंट कितने का दिया, नौ का, तो बिकेगा इक्यानवे में। और उसके बाद फिर सौ का सामान था, हमने यहाँ चार का डिस्काउंट दिया तो बिका कितने में, नाइन्टी सिक्स में। अब मिश्रा जी बोले बढ़िया कैलकुलेशन है, समझ रहे हैं बात को लेकर, यहाँ पर क्या है मेरे भाई, तो बढ़िया कैलकुलेशन है। बट इस सवाल को आप ज़रा देखो।
अंतिम, अंकित नहीं है ना, अंतिम है, फाइनल प्राइस है यहाँ पे। अब ये अगर आप इस क्वेश्चन में देखोगे ना तो जो भी वैल्यूज आपके दिए गए हैं वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, एग्जैक्ट यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर आप यहाँ पर समझोगे कि कोई भी वैल्यू आपकी एग्जैक्ट निकल जाए, नहीं, क्योंकि 100 के अंदर मेरे भाई इतने जीरो होते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप ऊपर में देखोगे तो यहाँ ना पाँच आपको कहीं नहीं मिलेगा, मतलब जीरो तो आपके कटने वाले नहीं हैं। डिजिटल सम भी नहीं लगा सकते हैं, एग्जामिनर ने आपके साथ में धोखा किया है, उसने यहाँ पर एग्जैक्ट मान नहीं दिया है किसी भी ऑप्शन में। आप समझो ना बात को लेकर, जैसे जीरो कहाँ किसी से कट रहा है, नहीं कट रहा है, ठीक है। Balwendra offer two successive discount इतना इतना, ही also provide a cash discount इतना on the sale of CCTV, market हमारा इतना है तो फाइनल प्राइस कितना होगा। तो वही वाली बात है भाई साहब, यहाँ पर धोखा हो गया, ठीक है, यहाँ पर क्या हो गया तो धोखा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, आराम से इसको मल्टीप्लाई करो और वैल्यू निकालो। या तो ऐसा कर सकते हो अगर इतना बड़ा कैलकुलेशन करना चाहो तो, और मेरे भाई अगर इतना बड़ा कैलकुलेशन, <clears throat> हाँ देखो, या तो ऐसे कर लो, और नहीं तो दूसरा ऑप्शन हम आपको यहाँ पर ये बताते हैं कि आप ऐसे मत करो। आप यहाँ पर क्या करो, जैसे मैंने कहा था कि कोई ऑर्डर फिक्स नहीं होता है, आप चाहो तो पहले कीमत को कम कर लो और उसके बाद में डिस्काउंट दे दो, या आप चाहो तो उल्टा कर लो। समझे मिश्रा जी, आप बोले भैया बतवा तो एक ही है ना, पहले हमको ये दोनों डिस्काउंट दे दीजिए और बाद में क्या कर दीजिएगा, पैसा माइनस कर दीजिएगा। तो यहाँ पर इस सवाल में यही करना था, पाँच हज़ार रुपये का सामान था, पहले उसके अंदर से क्या करना था, दो डिस्काउंट निकाल देने थे, यानी सौ के सामान नौ निकाल दो तो हो जाएगा नाइन्टी वन, और सौ रुपये के सामान में आप यहाँ चार निकाल दो तो हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। जो भी आएगा कीमत बाद में उसमें से कितना कम कर दिया जाएगा, दो सौ अड़सठ रुपये कम कर दिए जाएंगे। आप ऐसे कर लीजिए, आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा। पचास से आप काटेंगे तो कितनी बार में, दो बार में, दो से अगर आप काटेंगे तो कितनी बार में, अड़तालीस बार में। मल्टीप्लाई कर लीजिए यहाँ पे ninety one into forty eight का, तो ninety one into forty eight का जो आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे यहाँ पे दोनों में, तो बोलेंगे आठ हो गया सर, नौ अठे बहत्तर और चार छिहत्तर, छः सात पाँच में छत्तीस छः बयालीस और एक तैंतालीस, चार हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये। और चार हज़ार तीन सौ अड़सठ में से दो सौ अड़सठ घटा दीजिए तो वैल्यू आपकी कुल मिलाकर कितनी आ जाएगी, तो बोलेंगे सर इकतालीस सौ। लीजिए कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। अगर आप शुरू में डिस्काउंट्स को करके और बाद में माइनस करते तो भी आपका उत्तर आता, लेकिन वो दशमलव वाला खेल बड़ा गंदा पड़ जाता, ठीक है। तो बुद्धिमानी यहाँ लगानी थी, अपने ऑर्डर्स को बदलने थे, ठीक है। पहले उतने परसेंटेज ना कैलकुलेट करके पहले डायरेक्ट यहाँ पर इतना इतना परसेंट कैलकुलेट करके और तब यहाँ पर पैसे को घटा दीजिए, ये आपकी बुद्धिमानी कहलाएगी, ठीक है। आइए चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और दस नंबर सवाल को देखते हैं क्या बोला गया है। क्वेश्चन में यहाँ बोला गया है एक डीलर पचासी हजार रुपये में जो है यहाँ पर सूचीबद्ध एक पुरानी कार खरीदता है, बीस और दस का दो डिस्काउंट देता है, इसकी मरम्मत पर अड़तीस रुपये अड़तीस सौ खर्च भी करता है और बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है। कार का विक्रय मूल्य क्या है? यदि आप हमसे ये चाहते हैं।
कि हम इस सवाल को विद इन सेकेंड्स के अंदर में हम इसे बनाएं, तो हम इसे बना सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा स्टेप को स्किप करना समझना पड़ेगा। जो बाकी बच्चे एक तरीके से बेसिक वाले कंसेप्ट लगाते हैं, आपको हम वो कंसेप्ट नहीं लगाने देंगे आपके पेपर में। आप समझिए, आप एक लाइन में इस सवाल को हल कर सकते हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए आप वो डीलर हैं, पचासी हज़ार का आप स्कूटर मेरे भाई गए खरीदने, ठीक है, और पचासी हज़ार पर दो तरह का डिस्काउंट आपको मिला है, कितने कितने का, तो बीस का और दस का। यानी आप बोलेंगे सर यहाँ पर अगर सामान सौ रुपया का उपलब्ध था ना, तो उसमें बीस का डिस्काउंट के बाद में वो अस्सी हो गया। फिर अगर मान लीजिए सौ रुपये का सामान था तो दस का डिस्काउंट के बाद वो नब्बे हो गया, यानी डिस्काउंट देने के बाद में ये हमारी कीमत हो गई, ठीक है। अब चाहोगे तो एक ही लाइन में हम इसको सॉल्व करवा देंगे। कैसे देखो, अब ये पूरा का पूरा वैल्यू क्या आ जाएगा, तो ये पूरा का पूरा वैल्यू आ जाएगा जिसके में आप खरीद के लेके आ रहे हैं। मान लीजिए मिश्रा जी आप गए, ठीक है, नौकरी लग गई यहाँ पे, ठीक है। सारे एग्जाम्पल हम मिश्रा जी पे क्यों लें, अब इस बार एग्जाम्पल हम यहाँ पर जो है वो आलोक अंजलि जी के ऊपर में लेते हैं। अंजलि जी बहुत बढ़िया एकदम कमेंट कर रही हैं और दो चार बच्चे हाय अंजलि हाय अंजलि लिख रहे हैं। तो चलिए अंजलि जी की पहली तनख्वाह आई, ठीक है, और अब ऑफिस जाने का उनका मन हुआ कि जो है एकदम पापा की परी अब चलेंगे स्कूटर के ऊपर में और स्कूटी खरीदेंगे तो स्कूटी से जाएंगे। तो इन्होंने जो है स्कूटी खरीदा पचासी हज़ार का, लेकिन जब दुकान पे गई तो दुकानदार ने जो है पचासी हज़ार बताया इनको, तो बोली नहीं नहीं हमको तो जो है वो डिस्काउंट चाहिए, नहीं भैया हम रोज़ यहीं से ले जाते हैं। अब इन्हें ये नहीं पता कि ये सब्जी की दुकान है स्कूटी की दुकान है, रोज़ कहाँ से ले जाएंगी, ठीक है। चलो फिर भी डिस्काउंट चाहिए इनको, तो दो डिस्काउंट मिल गया, पहला बीस का दूसरा दस का। अंजलि जी इतने में खरीद में लेके आ गई, लेकिन उसके बाद बोले नहीं हम अंजलि हैं और यहाँ पर जो है हमारे पास में कुछ और क्या चाहिए, तो हम इसके ऊपर कुछ डेंटिंग पेंटिंग करवाएंगे, लिखवाएंगे, मतलब कुछ टाइटल हो गया जैसे पापा की परी हो गया या कुछ भी हो गया, मतलब बस लिखना है, अच्छा लगे थोड़ा सा दिल को, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो अंजलि जी इसको इतने में खरीदी, और खरीदने के बाद में यहाँ पर क्या करेंगी, तो खरीदने के बाद में यहाँ पर अड़तीस सौ रुपया इसके में और खर्चा कर देंगे। अब ये वाली कीमत जितने में वो खरीदी है और जितने में वो डेंटिंग पेंटिंग लगाई है, सारा मिलकर क्या हो जाएगा बताइए, तो सारा मिलकर सीपी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तो सीपी यानी खरीदने की कीमत हो जाएगी, ठीक है। और बोला गया है कि यहाँ पर जो है फिर इसे 20% के लाभ पर बेचना चाहती हैं तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। मैं एक ही लाइन में सारा लिखवा दे रहा हूँ। तो ये पैसा और ये पैसा जुड़कर जितना भी आएगा वो क्या कहलाएगा, तो वो अंजलि जी की कुल कीमत हो जाएगी, टोटल सीपी हो जाएगा। वो सीपी अपने आप में कितना होगा, तो यहाँ पर सौ रुपये का होगा। यदि बीस परसेंट का लाभ में बेचना चाहती है तो कितने में बेचेंगे, एक सौ बीस में। अब प्रॉब्लम क्या होती है, अब मैं आप लोगों के सामने भाई ये डेटा अलग निकालूंगा, फिर उसके बाद बच्चों की तरह इसको जोड़ूंगा, फिर एक वैल्यू लेकर आऊँगा और फिर उसका एक सौ बीस परसेंट निकालूंगा। बोलोगे सर तब समझ में आ रहा है। अब हम एक लाइन में लपेट दिए, बोलोगे कष्ट हो रहा है, लेकिन एक लाइन में सीखना पड़ेगा। रीज़न, जो चीज़ सीरीज से बनती है एक लाइन में, उसमें डिजिटल सम बड़ा जल्दी लग जाता है। आप सारे सवालों का डिजिटल सम निकालिए। डिजिटल सम का मतलब अंकों को जोड़ना। इसका डिजिटल सम आठ आएगा, सात पाँच बारह को जोड़ो तीन आएगा, आठ सात पंद्रह को जोड़ो छः आएगा, और ये कितना आएगा, एक आएगा। भाई मैं कैलकुलेशन करूंगा ही नहीं, मैं पागल थोड़ी हूँ। यहाँ पर एक लाइन में मैंने लिखा है, क्यों लिखा है, ताकि हम यहाँ पर डिजिटल सम लगाए और सवाल को लपेट दें। सभी अंकों को जोड़ने पर ये उनका डिजिटल सम आया है।
अब यहाँ पर जोड़ो मेरे भाई, नौ को किसी भी संख्या से गुना करोगे तो डिजिटल सम कितना आएगा, नौ आएगा। प्लस यहाँ पर आठ और जमा तीन, आठ तीन कितना होता है मिश्रा जी, ग्यारह। ग्यारह को आपस में जोड़ो तो ग्यारह को आपस में जोड़ोगे तो भाई साहब दो आएगा यहाँ पे, ठीक है। इंटू यहाँ कितना हो जाएगा तो इंटू दो जमा कितना हो जाएगा, तीन। नौ में आप किसी को भी जोड़िए वही संख्या आती है। जैसे आप मान लीजिए नौ प्लस दो ग्यारह हो गया, ग्यारह का मतलब कितना हो गया दो, और दो इंटू तीन मिश्रा जी कितना होता है छः। जीवन में दस जन्म भी ले लेगा ना कोई तब भी ऐसे नहीं बना पाएगा, हम करा रहे हैं आपको। कहीं पर कोई कैलकुलेशन की हो तो बता दीजिए, एक ही लाइन में लपेट दिए ना, यही आपको सिखा रहे हैं आपके पेपर के लिए। बेशक यहाँ पर पचास लाख लोगों ने फॉर्म क्यों ना भरा हो, लेकिन ये समझ लीजिए कि ये जो छः हज़ार बच्चे हैं जो हमें लाइव देख रहे हैं और बाद में जो हज़ारों की संख्या में बच्चे देखेंगे, मेरे भाई अप्रोच वहीं सीख पाएंगे। यहाँ पे हम यहाँ पर लल्लू पल्लू अप्रोच आपको नहीं बताएंगे कि जिससे आपका सिलेक्शन रिजेक्शन में बदले। भैया सिलेक्शन लिए हैं, हमें पता है वहाँ पर प्रेशर कितना होता है एग्जाम के अंदर में, वहाँ पर बाकी लोग भी भर रहे होते हैं, हर किसी के अंदर में टैलेंट है, हर किसी का जज्बा है नौकरी लेने का, लेकिन ऐसे किस तरीके से जो नहीं सोच पाते हैं फिर वो भीड़ में बाहर ही रह जाते हैं, कटफ कटफ खेलते हैं। तो यहाँ पर आप जो है सामान खरीदे थे इतने का, दो डिस्काउंट के बाद में ये कीमत हो गई, इसमें इतना मरम्मत का खर्चा कर दिए, टोटल सीपी हो गया। टोटल सीपी अगर अपने आप में सौ परसेंट है तो एक सौ बीस कर देंगे तो एसपी हो जाएगा। डिजिटल सम निकाले छः आया और ऑप्शन का डिजिटल सम छः, जो भी था वही करेक्ट आंसर था। बताओ मजा आया? <clears throat> जल्दी से बताओ भैया, वक्त लेंगे समझाएंगे, कुछ नया सिखा के जाएंगे, बस यही फायदा इस इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन का। जुड़े रहिए हमारे साथ रोज रात साढ़े आठ बजे, करेंगे बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट्स के ऊपर में मंथन, मजा तभी आने वाला है। लव you भाई, बढ़िया लगा तो एकदम वीडियो लाइक वाइक करके दस हजार पहुंचाओ यार। बोलो दस जगह का वीडियो देख लोगे ना, उसके बाद भी तुम्हारा दिल कहेगा भाई ये वीडियो नहीं छूटनी चाहिए, इसको तो जरूर देख के जाना है। मैं लिखित रूप में देता हूँ आपसे, ये जो हम पढ़ा देंगे आपको, जो अप्रोच हम करा देंगे, नहीं मिलेगा आपको कहीं पर भी, मेरे से आप लिखवा लीजिए, ठीक है। चलो भाई लाइक वाइक करो, आठ हज़ार जल्दी से पहुंचाओ, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ करते हैं। पाँच हज़ार रुपये पर तीस परसेंट का डिस्काउंट है, फिर सत्रह का है, फिर तेरह का है। तो यहाँ पर बोला गया, देखिए पहली बात, आप किसी दुकान पर जाते हैं, आपके पास में दो ऑप्शन है यहाँ पे, या तो आप तीस परसेंट का एक डिस्काउंट ले लीजिए या फिर आप दो डिस्काउंट लीजिए, किसका, सत्रह का और तेरह का। और तब बोला जाएगा बताइए यहाँ पर कि इस ऑप्शन में और इस ऑप्शन में कितने का अंतर है, ठीक है, समझ रहे हैं बात को लेके, मतलब बुद्धि इतना नहीं लगाना है यहाँ पे। जैसे क्या हो गया, तीस से आपको ये भी दिखा, आप देखो जैसे अब एक सर बोले, देखो एक दुकान में गए तीस परसेंट का डिस्काउंट चल रहा था सीधा सीधा, और दूसरे दुकान में गए तो सत्रह और तेरह का चल रहा था, ठीक है। हमने एक भाई से बोला कौन से दुकान में जाके सामान लोगे, बोलेगा अरे क्या बात करते हो, दोनों जगह तो तीस ही है, यहाँ भी देखो तो कितना है तीस, और यहाँ भी कितना है सत्रह और तेरह तीस, बात तो बराबर ही है, दोनों डिस्काउंट बराबर बराबर है कि नहीं मिश्रा जी? नहीं है।
अगर ऐसा होता ना भाई तो मैंने एक दुकान के बाहर में ये लिखे हुए देखा था, और यहाँ पर आपने भी शायद ऐसा देखा होगा, और वो मेरे भाई क्या था यहाँ पर, फ्लैट फिफ्टी परसेंट और प्लस मेरे भाई फिफ्टी परसेंट ऑफ। तो इसका मतलब तो यहाँ पर आइए और सामान को मुफ्त में लेके जाइए, क्योंकि पचास और पचास कितने होते हैं, सौ होते हैं। तो आओ भैया सामान लेके जाओ उठा के। क्या ऐसा है क्या दुकान में ऐसा देखे कि नहीं देखे? अभी कैंटाविल शोरूम पे गए थे, बताइए, जैकेट वैकेट लेने, तो यहाँ पे लिखा हुआ था पचास प्लस पचास। तो इसका मतलब ये नहीं हो गया कि पचास प्लस पचास का मतलब सौ, आओ और फ्री में लेके जाओ, नहीं। इसका मतलब क्या हुआ वो हम आपको समझाते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि देखो भैया, अगर तुम सौ रुपया का सामान लोगे तो पहले हम तुम्हें उसके ऊपर में देंगे कितने का discount, पचास का discount, ठीक है। अब सौ में यहाँ पर पचास परसेंट का discount देंगे, यानी कितने रुपये का देंगे, पचास का, तो वो बिकेगा कितने में, पचास में। अब तुम्हारी कीमत यहाँ पर इतनी आ गई। अब उस कीमत के अंदर में भी हम कितने का discount देंगे, फिर दूसरे वाले कीमत पर पचास परसेंट। अब पचास का पचास कितना होता है मिश्रा जी, पच्चीस रुपया आधा, यानी अब discount मिलेगा पच्चीस रुपया का। तो अब इसमें से पच्चीस कम कर दोगे तो यानी फाइनली कीमत कितनी आई, पच्चीस रुपया आया। यानी आपको सौ के लिए कितना पे करना है, पच्चीस रुपये। तो यानी पचास पचास के दो discount मिलने के बाद भी आपको पैसा देना पड़ रहा है, वो भी कितने का, पच्चीस रुपये का। समझ रहे हैं? जैसे अभी हमने जोमेटो के जो भाई साहब हैं, जो सीईओ हैं या जो भी हैं, एग्जैक्टली हमें नाम याद नहीं है, तो हम उनका एक शॉर्ट्स वीडियो देखे वायरल हो रहा था। तो किसी ने उनसे पूछा कि सर आप इतना ज़्यादा ज़्यादा discount कस्टमर को कैसे दे देते हो, फोर्टी परसेंट का discount. उसने बड़ा प्यारा सा बात बोला कि देखो भैया बात ऐसी है, ये दुनिया में लोग जो है ना थोड़े से नासमझ है, समझ नहीं पाते हैं चीज़ों को लेके। आप लोग भी सुनिए बड़े अच्छे तरीके से। बोला उसने कि भैया मतलब जो इंटरव्यूअर है वो बोलता है इतना ज़्यादा discount कैसे देते हो, फोर्टी परसेंट ऑफ, समझ रहे बात को लेके। उसने कहा कि देखिए मतलब लोग समझ नहीं पाते हैं इस बात को लेके, बड़े मूर्ख से हैं यहाँ पे। उसकी लगभग इसी तरीके से भावना जो है स्टेटमेंट थी कि लोगों को ये पता नहीं हम फोर्टी परसेंट देते हैं, लेकिन उसके साथ में एक शब्द ऐड करते हैं, और वो क्या ऐड करते हैं, forty percent up to hundred. अब मान लो कोई पाँच सौ का सामान खरीद रहा है तो उसको पाँच सौ पे हम चालीस परसेंट थोड़ी दे रहे हैं, हम तो उसको सौ रुपया पे चालीस परसेंट दे रहे हैं। सौ रुपये का चालीस परसेंट चालीस रुपया हुआ ना भाई। तुम हजार का सामान खरीदोगे तब भी तुमको चालीस का ही ऑफ मिलेगा, या दो सौ का खरीदोगे तब भी तुमको चालीस का ही discount मिलेगा, या फिर तुम सौ रुपया का खरीदोगे तब भी चालीस का मिलेगा। और लोगों को क्या लगता है चालीस परसेंट ऑफ, खतरनाक बिजनेस स्ट्रैटेजी है सारे के सारे यहाँ पे, बस आपको यहाँ पर बुलाने के लिए, भटकाने के लिए। तो ये समझना पड़ेगा। अब ये तीस और ये तीस में फ़र्क है। ये तीस का मतलब यहाँ पर कितना हो गया कि भैया तुम्हें तीस परसेंट ही दिया जाएगा, लेकिन इसका मतलब यहाँ पर क्या है, सत्रह प्लस तेरह और माइनस यहाँ पर सत्रह इंटू तेरह बटे सौ, ये होता है भाई, ठीक है। अब ये तो तुम्हारा तीस हो गया, लेकिन उसमें से ये वाला पार्ट कम होगा और यही डिफरेंस क्रिएट करेगा।
समझ रहे हैं बात को लेकर, यही पार्ट के चलते डिफरेंस आता है और समझ नहीं पाते हैं। तो देखिए हम यहाँ पर लिख देते हैं पहले पार्ट के चलते discount कितने का है, तीस का है, और दूसरे पार्ट के चलते हमारा discount कितने का है, तो बोलोगे सत्रह प्लस तेरह और माइनस सत्रह इंटू तेरह बटे कितना हो जाएगा सौ। क्वेश्चन में बोला गया दोनों में मेरे भाई अंतर कितने का आएगा, माइनस कर दीजिए। तो पहला discount तीस का, सत्रह और तेरह हमारा हो जाएगा माइनस का तीस, माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस, सत्रह तीन इक्यावन और यहाँ पर पाँच मेरे भाई two point two one percent. तो ये तो इससे खत्म हो गया, जो अंतर है वो कितने का है, two point two one percent का है, यही अंतर होता है। तो असल में अगर बात करें तो ये वाला ही पार्ट जो है वो अंतर क्रिएट कर रहा होता है, यही वाला पार्ट हमारा अंतर क्रिएट कर रहा होता है, two point two one percent का डिफरेंस आएगा। तो वही बोला गया है कि भैया वो discount कितने के बराबर है, तो पाँच हज़ार पर कितने का, टू पॉइंट टू वन का, यानी अगर ये सौ परसेंट का मान है तो सिर्फ वो डिफरेंस की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, यानी टू पॉइंट टू वन का मान कैलकुलेट करना है। समझना भाई यहाँ पर अगर इसको हटाओगे तो नीचे तुम्हारे दो जीरो सौ आ जाएंगे, इससे ये खत्म, इससे मेरे भाई ये खत्म, दो सौ इक्कीस का आधा एक एक, और यहाँ एक सौ दस पॉइंट पाँच के करीब में ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो यहाँ पर जितने भी हम सवाल करवाएंगे ना वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी घटना के साथ हम उसको रिलेट करके करवाएंगे ताकि आप उसको समझो। गणित ऐसा नहीं है यहाँ पर कि आप उसको सिर्फ गणित के हिसाब से पढ़ें या क्वेश्चन को सॉल्व करें, जब तक रियल लाइफ से आप उसको रिलेट नहीं करेंगे आप नहीं सीख पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे। यहाँ पे समझना बहुत ही जरूरी है। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, एकदम प्यार प्यार से सिखाएंगे भाई, टेंशन मत लो। ठीक है, सवाल में मेरे भाई क्या कहा गया, पचहत्तर सौ रुपए के अंकित मूल्य वाली एक वस्तु पर दो discount दी जाती है, पहली दस परसेंट की और अंत में इसे इतने रुपए में बेचा जाता है, दूसरी कितनी की होगी। अब ये भी सवाल देखो, मतलब एग्जामिनर सवालों को इसे बदलेगा ना। पहले क्या होता था, ये कीमत है, इतना इतना का discount है, तुम भाई निकाल लो सेलिंग कितना है। अब उसने यहाँ पर क्या किया, अब उसने यहाँ पर ये किया कि कीमत तुम्हारी कितने की है, पचहत्तर सौ रुपए की है, पहले discount कितने की है, दस की है। ठीक है, उसके बाद में कुछ आया होगा, दूसरी हम नहीं बता रहे, जाओ हम नाराज है तुमसे, मुंह फुलाए बैठे हैं, लेकिन इतना पता है कि दूसरी देने के बाद में ये अंठावन सौ पाँच की बिकी है। अब समझदार हो तो भैया दूसरी खुद की निकाल लो, तुम दूसरी कितने की है। अब भाई ये भी कोई बात होती है, बट निकालना पड़ेगा यार, क्या करें, मतलब कांस्टेबल तो बनना ही बनना है। ठीक है, जीडी का पेपर तो निकालना ही है, तो हम करें तो कैसे करें, कई सारे तरीके हैं, समझ कर करेंगे, रट कर नहीं, गणित रटा नहीं जाता है। आप यहाँ पर देखिए तो बोलेंगे सर देखो यहाँ पर थोड़ा सा हमारा गणित अच्छा है, हम लोग ऐसे ही भगाएंगे। यहाँ पर साढ़े देखो यहाँ पे पचहत्तर सौ का सामान है और कितने का discount मिला, दस परसेंट का, तो पचहत्तर सौ का दस परसेंट साढ़े सात सौ। तो यहाँ पर बोलेंगे सर पचहत्तर सौ का सामान था, दस परसेंट का discount मिला, यानी अगर सौ रुपये का था तो इसमें दस की कमी कर दो, नब्बे में ये मिला है। सीधा वही बात, नौ पचे पैंतालीस और उसके बाद में जो है नौ सौ तिरसठ और चार सड़सठ, या तो ऐसे निकाल दीजिए या थोड़ा फास्ट फास्ट करेंगे। इसका दस परसेंट साढ़े सात सौ होता है, इसमें से साढ़े सात सौ निकाल देंगे तो आ जाएगा छः हज़ार सात सौ पचास, यानी पहली discount के बाद इसकी कीमत छः हज़ार सात।
750 की हो चुकी थी। अब ये छः हज़ार सात सौ पचास रुपये के सामान को आप एक्स परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद में कितने में बेच रहे हो, तो पाँच हज़ार आठ सौ पाँच में। कितने में, पाँच हज़ार आठ सौ पाँच में। तो बस यहाँ पर ये वैल्यू हमें निकालना है कि ये वैल्यू हमारी कितने की है। कोई दिक्कत नहीं है, या तो आप प्रॉफिट परसेंट निकालो या लॉस परसेंट निकालो या डिस्काउंट का परसेंट निकालो, एग्जैक्ट मान की कभी भी आवश्यकता नहीं होती है। आप यहाँ पर उनके रेशियो से भी काम चला सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो अगर आप यहाँ पर इनके रेशियो का मान से निकालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, सर इनका हम रेशियो ले लेते हैं। अगर पाँच से ही आप काटोगे एक बार में सत्रह हो गया, तीन बार में, फिर पाँच बार में हमारा पच्चीस हो गया, पाँच से अगर काटोगे एक बार में, फिर उसके बाद सोलह बार में, और यहाँ पर कितनी बार में, एक बार में यहाँ पर, ठीक है, सही है, पाँच एकम पाँच, पाँच तीस हो गया, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको और काट सकते हो तो वेल एंड गुड, और काट लो, और अगर आप नहीं काट सकते हो, जैसे मुझे साफ दिख रहा है नौ से कटेगा, तो नौ से आपका एक बार में ये कट चुका है, और उसके बाद में कितना, पाँच, डेढ़ सौ रुपये। और यहाँ अगर हम नौ से काटो एक बार में छब्बीस, दो बार में अट्ठारह, नौ बार में इतना। अब डेढ़ सौ के सामान को एक सौ उनतीस में दे रहे हो, तो भैया डिस्काउंट तुम कितने का दिए हो, तो बोलोगे डेढ़ सौ के सामान को इतना, मतलब इक्कीस रुपये का डिस्काउंट है गुरुजी। कितने के ऊपर में, अभी तीन सौ और कटता बट नहीं काटे हैं, डेढ़ सौ के ऊपर में इंटू कितना, तो यहाँ पर सौ। अब यहाँ से काट लीजिए, पचास से तीन बार में, पचास से दो बार में, तीन से आपका सात बार में, कुल मिलाकर डिस्काउंट हमारा चौदह परसेंट का है, और चौदह परसेंट का है तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी का होना प्यार है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप सवालों को बना सकते हैं कि भैया ये पहला डिस्काउंट के बाद और ये हमारा दूसरा डिस्काउंट के बाद। हालांकि इसमें रेशियो मेथड का भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात आपका नहीं है। अगर आप बोलोगे तो मेरे पास एक और मेथड है, हम उसे भी बता सकते हैं आप लोगों के लिए। कमेंट बॉक्स में बताओ क्या इसका दूसरा मेथड जानना है या इससे चीज़ें क्लियर है, बताइए। दूसरा मेथड जानना है या इससे क्लियर है, बताइए बताइए। हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। चलो दूसरा मेथड अगर जानना है तो देखो दूसरा मेथड हम आपको करवा रहे हैं और बहुत ही प्यारा मेथड है, आपको इन सभी चीज़ों से मुक्ति मिल जाएगी। दूसरा मेथड मेरे भाई यहाँ पर क्या है, तो आप यहाँ पर discount वन लिखिए, यहाँ पर आप discount टू लिखिए, और यहाँ पर क्या करिए, तो यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये हमारा एमपी और एसपी का रेशियो हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, एमपी एसपी का रेशियो, ये फाइनल हो जाएगा सर यहाँ पर, समझिए बात को लेकर। अब यहाँ पर देखिए तो आप बोलेंगे सर हमको जो है सही तरीके से देखिए दस परसेंट का डिस्काउंट है, दस परसेंट का जो हम लोग रेशियो लिखते हैं वो कितना लिखते हैं, एक बटे दस लिखते हैं। इसका मतलब दस रुपया पे एक रुपया का डिस्काउंट, तो अगर कोई कीमत दस की है तो एक का डिस्काउंट के बाद कितना हो गया, नौ। दूसरा रेशियो हमको नहीं पता है, ईमानदारी से सर दूसरा नहीं पता है ना आपको पता है ना हमको पता है, ठीक है। लेकिन उसके बाद में फाइनली ये कितने का था और कितने में बिका ये जरूर पता है। जैसे ये था कितने का मेरे भाई, पचहत्तर सौ का, और ये बिका कितने में है, तो बोलोगे सर पाँच हज़ार आठ सौ पाँच में।
ये हमारा है। तो पहला discount पता है, फाइनल पता है, बीच का नहीं पता। हम इनका रेशियो लेते हैं। अगर हम इसका मेरे भाई रेशियो लेंगे तो हम बोलेंगे सर साठ से हम इसे काट सकते हैं, ठीक है, या साठ से छोड़िए छः पच मतलब यहाँ पर पाँच से और तीन से पंद्रह से तो काट ही लो। पंद्रह से काटोगे तो पाँच सौ बार में कटेगा ये, और पंद्रह से काटोगे तो पंद्रह तीन पैंतालीस हो गया तुम्हारा, और <clears throat> पैंतालीस और तेरह एक सौ तीस हो गया हमारा, पंद्रह अठे एक सौ बीस हो जाएगा, और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो है एक सौ बीस दस एक सौ पाँच सात बार में। यदि आप इसको और काटने की कोशिश करोगे तो अब ये शायद बड़ा मुश्किल है काटना। तो चलिए पाँच सौ और तीन सौ सतासी हमारा यहाँ पर ये इसका फाइनल कीमत हो चुका है। मैंने जीवन भर आपको ये बात समझाया, समझना बड़ा प्यारा चीज़ है, लेंथ का रेशियो, ब्रेथ का रेशियो और एरिया का रेशियो। अगर लेंथ का रेशियो मान लीजिए यहाँ पर, अगर लेंथ का रेशियो मान लीजिए दो अनुपात में तीन है और फाइनल एरिया का रेशियो हमारा मान लीजिए चार अनुपात में पाँच है, तो हम ब्रेथ कैसे लिखते हैं? जो यहाँ दिया गया है उसको एज it is यहाँ लिख दो, चार पाँच है चार पाँच लिख दो और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, चार को तीन पाँच को दो के साथ, ये ब्रेथ का रेशियो मेरे भाई निकल कर चला आता है। तो वैसे ही हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो वैसे ही यदि मुझे यहाँ पर सवाल में पता करना है ये फाइनल रेशियो है पाँच सौ तीन सौ सतासी, तो यहाँ हम पाँच सौ लिखेंगे और यहाँ हम तीन सौ सतासी लिखेंगे और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस क्रॉस में। जैसे पाँच सौ का मल्टीप्लिकेशन होगा नौ के साथ में और इसका मल्टीप्लिकेशन होगा मेरे भाई दस के साथ में। अब ज़ीरो से आप अपना ज़ीरो ख़त्म कर लीजिए, ज़ीरो से आप अपना क्या ख़त्म कर लीजिए, ज़ीरो ख़त्म कर लीजिए। नौ से आप यहाँ पर इसे काट दीजिए, चार बार में छत्तीस और उसके बाद में मेरे भाई तीन बार में सत्ताईस। पचास का आर्टिकल सैंतालीस में बिका मेरे भाई, discount कितने का बोलोगे सात का, कितने के ऊपर में, पचास के ऊपर में, इंटू कितना करोगे सौ परसेंट। तो तरीके एक नहीं कई सारे हमारे पास में होते हैं, आप चाहोगे जिस भी तरीके से ना मैं उस तरीके से बता सकता हूँ, बस ये सारी बातें समझनी होंगी। आज के सेशन को हम बहुत तेज में भगाना नहीं चाहते हैं, नहीं तो मेरे भाई जिस रफ्तार में हम लोगों ने पिछले कुछ समय में क्लासेस ली हम उसमें कर सकते हैं, बट पता है क्या है, मैं चाहता हूँ कि आप इसको इस तरीके से सीखो कि आपका ये इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन, मतलब ये UP Police का पेपर के बाद में भी कई सारे पेपर होंगे, सीजल के भी और भी काफ़ी सारे पेपर होंगे, तो उनमें भी आपको ये मदद दे यहाँ पे। तो इसीलिए आज हम बहुत गहराइयों में जाके चीज़ों को सिखा रहे हैं। एक होता है सिर्फ आए इसका ये सॉल्यूशन होता है, चलो नोट करो, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। दूसरा होता है नहीं भैया चाहे बीस के जगह पर पंद्रह पढ़ा दो, लेकिन ऐसा पढ़ा दो कि उनके दिमाग में घुस जाए और उसके बाद में वो खुद सवाल बनाने के एबल हो जाए। तो आज हम उसी कंसेप्ट पे आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है। बहुतों को लग रहा होगा एक घंटे हो गए चौदह ही क्वेश्चन कराए गुरुजी, भैया समझा रहे हैं तुम्हें डिटेल में, मैं उड़ाना होता तो अब तक खत्म कर दिए होते, ठीक है। तो इसीलिए पढ़ो अच्छे से, सभी बातों को सीखो और वीडियो को लाइक करते रहना, एकदम रोकना नहीं अपने आप को। <clears throat> आइए चलिए सवाल पढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं।
आइए चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या बोला गया। एक मशीन को तीस हजार रुपए के अंकित मूल्य पर सोलह परसेंट व्यापार छूट की पेशकश की गई थी। कुछ नगद छूट के बाद मशीन इतने में बेची गई, नगद छूट क्या है? सेम जो अभी हम आपको पढ़ाए हैं उसी के आधार पर है। तो ये हमारा मेरे भाई डिस्काउंट नंबर वन, ये हमारा डिस्काउंट नंबर टू है। यहाँ पर हम क्या करेंगे तो फाइनल लिखेंगे और ये रेशियो हमारा क्या होगा, एमपी का होगा और हमारा एसपी का होगा। ठीक है, हम यहाँ बोलेंगे सर सोलह परसेंट का डिस्काउंट है, तो सोलह परसेंट की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है ये चार बटे पच्चीस का होता है। तो बोलेंगे सर यहाँ पर जो सामान है हमारा वो हमारा कितने का है, पच्चीस रुपया का, उसमें हमारा चार का डिस्काउंट हो गया तो बिका कितने में, इक्कीस में। बाकी हमको जो है फाइनल का वैल्यू पता है, यानी फाइनल अगर हम बात करेंगे तो हमारा जो आर्टिकल है वो कितने का है, तीस हज़ार का है। उस पर हम डिस्काउंट देने के बाद में कितने में बेचे, तेईस हज़ार एक सौ चौरासी में यहाँ पर बेचे हैं। तो इतने का था, एक डिस्काउंट के बाद इतना, दूसरे का पता नहीं और टोटल हमारा इतना है। अब हम यहाँ पर इसको कैसे पता करेंगे, आसान है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। आप इसे काट सकते हैं तो आप इसे काटिए, जहाँ तक मुझे यहाँ पर लग रहा है चार और तीन बारह से काटा जा सकता है, तो बारह से अगर आप काटेंगे तो दो बार में चौबीस हो गया, पाँच बार में साठ हो गया, पच्चीस सौ हो गया, और बारह से काटेंगे एक बार में एक सौ ग्यारह हमारा हो गया है। ठीक है, बारह नवा एक सौ आठ हो जाएगा, अड़तीस बारह तीन के छत्तीस, बारह दूने चौबीस। और अगर आप चाहे तो इसको और काट सकते हैं, और आप इसे किससे काट सकते हैं तो मेरे भाई यहाँ पर जो है आप चार से और काट सकते हैं। बट अगर आपको काटने की इच्छा नहीं है आप मत काटिए, आप इसको एज इट इज़ यहीं पे रहने दीजिए। जो यहाँ वैल्यू आती है इसको उठा के ऊपर रख दिया जाता है, पच्चीस सौ के ऊपर पच्चीस सौ रखा जाएगा, उन्नीस सौ बत्तीस के ऊपर में उन्नीस सौ बत्तीस रखा जाएगा। इसका क्रॉस मारा जाता है इसके साथ में, इक्कीस के साथ में, और यहाँ पर इसको क्रॉस में लगाया जाता है पच्चीस के साथ में। मैंने इसीलिए नहीं काटा था कि पच्चीस हमारा पच्चीस को लपेट देगा। ठीक है, क्या इक्कीस हमारा इसको काट पाएगा तो देखते हैं भाई इक्कीस इसको काट पाएगा या नहीं। इक्कीस की अगर हम बात करें तो आठ एकम आठ, आठ दो सोलह, नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, आठ बार में भाई काटते हैं, आठ हो गया, सॉरी नौ से तो कट ही जाएगा यहाँ पे, तो नौ से हमारा नौ और नौ दूनी अठारह, वन एटी नाइन, कितना बच गया तो यहाँ पर जो है चार बत्तीस बयालीस, दो बार में मेरे भाई। तो फाइनली हमने यहाँ पर क्या देखा, तो फाइनली हमने देखा सौ रुपये का सामान, देखो ये वैल्यू कैसे आ गया, सौ रुपये का सामान था और बिका कितने में, नाइन्टी टू में, इट मीन्स डिस्काउंट कितने का था, तो डिस्काउंट हमारा आठ का था। तो इस तरीके से हम यहाँ पर समझ सकते हैं, सीख सकते हैं, जान सकते हैं। पहले डिस्काउंट के बाद का रेशियो, फाइनल के बाद का रेशियो, तो दूसरे की वैल्यू हम निकाल लेंगे। ये आपके अंदर होना चाहिए भाई, समझ गए ना। इसमें क्या रहता है, कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा नहीं रहता, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन का प्रयोग इसमें नहीं मिलेगा। आओ चलो क्वेश्चन नंबर चौदह देखो, यहाँ पर दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल में पूछा गया सवाल है, बड़ा ही प्यारा सवाल है और मुझे उम्मीद है कि आप लोग उत्तर देंगे। आप लोग थोड़ा आंसर कम दे रहे हैं, बस इस बात का दुख ज़्यादा हो रहा है क्योंकि आप सिर्फ यहाँ पर मुझे लग रहा है देख रहे हैं। अगर बन रहा है तो उत्तर दो ना भाई, रुके हुए क्यों हो अपने आप को, रोकना नहीं है, उत्तर देते रहिए मेरे भाई, रुकना नहीं है तो नहीं है। आइए चलिए, एक वस्तु का सूची मूल्य 1200 है, यदि 10 परसेंट, आठ परसेंट और 5 परसेंट के डिस्काउंट पे इसका विक्रय मूल्य कितना होगा, जल्दी बता दो। मतलब वही बात है, एक कीमत दे दी, तीन बट्टा हमने दे दिया, उसके बाद में फाइनल वैल्यू आपसे पूछ रहे हैं। जब भी इनिशियल से फाइनल तक जाना होता है, शुरू से अंत तक जाना होता है, हम वहां पर सीरीज मेथड का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? सीरीज का प्रयोग करते हैं। तो हमने यहां पर कहा कीमत कितने की थी, तो बारह सौ रुपए की थी, और लगातार तरीके से तीन डिस्काउंट मिला है। पहले यहाँ सौ रुपया में दस का डिस्काउंट मिला तो ये नब्बे बन गया, दूसरा सौ में आठ का डिस्काउंट मिला तो ये बानवे बन गया, तीसरा सौ में पांच का डिस्काउंट मिला तो ये पंचानवे बन गया। बताओ बिका कितने में? हम भाई क्यों वैल्यू निकाले यार, ये बताओ। हम यहाँ पर क्यों मल्टीप्लिकेशन करने जाएं? पहले हम डिजिटल सम से जाते हैं और डिजिटल सम से देखते हैं। छः दो आठ और एक नौ खत्म, सात और एक कितना हो जाएगा आठ, आठ और एक नौ का मतलब डिजिटल सम नौ ही है, नौ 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 ये भी डिजिटल सम नौ ही है हमारा, ठीक है। नौ खत्म, चार तीन सात दो नौ खत्म, डिजिटल सम नौ ही है। अब भाई साहब यहाँ सबके डिजिटल सम अलग अलग आ गए। अब जब सबके डिजिटल सम यहाँ पर हमारे अलग अलग आ गए तो हम यहाँ पर यूनिट डिजिट का कंसेप्ट लगाएंगे। इक्याई का अंक यहाँ पर, इक्याई का अंक कैसे लगाएंगे? दो जीरो से आपके दो जीरो खत्म, एक जीरो से आपका एक जीरो खत्म। ऊपर बस पांच मत रहने देना, पांच रह गया ना दिमाग खराब करेगा। पांच को काटने के बाद में तुम यहाँ पर यूनिट डिजिट का कंसेप्ट लगाओ, वो ज्यादा आसान रहेगा। जैसे पांच से काटो कितनी बार में, उन्नीस बार में, और पांच से काटो कितनी बार में, दो बार में, ठीक है। और दो से मेरे भाई काट लो कितनी बार में, छह बार में। अब यूनिट डिजिट लगा लो भाई, तुम्हारा उत्तर आ जाएगा। ऊपर कहीं पर भी पांच है नहीं है, और नीचे हमारा बस जीरो जीरो है। तो यहाँ पर देखोगे तो बोलोगे सर छह को नौ से गुना करेंगे तो six into nine fifty four, fifty four का यूनिट डिजिट होता है फोर, ठीक है। उसके बाद में दो इंटू नौ यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। दो इंटू नौ अठारह, अठारह का मतलब आठ, और फिर इसको गुना करेंगे तो आठ चौके बत्तीस, यानी इक्याई का अंक दो। कौन से ऑप्शन में दो है, डी में दो है मेरे भाई, यही हमारा उत्तर होगा। तो मैं गुना करने के जो तरीके हैं ना, उसको सबसे आखिरी ऑप्शन मानता हूं कि जब मेरे पास कुछ भी नहीं बचेगा तो मेरे पास गुना करने का तरीका बचेगा, ठीक है। फिलहाल तो मैं यहाँ पर बिना गुना किए ही जाऊंगा। तो मैं सबके यूनिट डिजिट लिख लूं। इसका इक्याई का अंक छः था, इसका इक्याई का अंक नौ था, इसका इक्याई का अंक हमारा दो था, उसका मेरे भाई यहाँ पर नौ था। छः इंटू नौ चौवन का चार, दो इंटू नौ अट्ठारह का मेरे भाई आठ, चार इंटू नौ आठ बत्तीस का दो, तो इक्याई का अंक कितना आएगा, दो आएगा। किसमें है, यहाँ पर है, बात खत्म। समझ गए यहाँ पे। चलिए आइए अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ पर क्या बोला गया। इसीलिए सीरीज मेथड हम लोग लगाते हैं कि सीरीज से हमको फायदा क्या हो जाता है, या तो हम इक्याई का अंक निकाल लेते हैं उसके माध्यम से कर लेते हैं, या हम डिजिटल सम निकाल लेते हैं। एक भाई कहता है सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, चलो भाई बहुत बहुत धन्यवाद। एक कह रहे गुरुजी भोजपुरी बोलिए, का हाल बा, बढ़िया बाड़ा, एकदम मजा में, बताओ बुझाता कि नहीं बुझाता, ठीक बा, वर्ल्ड न्यूज़ ट्वेंटी फोर <laughs> बताओ हो, बहुत बढ़िया।
चलाओ भाई, पढ़ लो तनी सवाल पढ़ लो बाबू, सिलेक्शन हो जाई तहार, पढ़ लो बढ़िया से। अब सवाल में का लिखल बा तनी पढ़ बढ़िया से, का कहल बा। पंद्रह नंबर सवाल देखो, बोलल गइल बा कि एगो वस्तु बटे, मतलब अब हिंदी में बोल देते हैं <laughs> एक वस्तु का अंकित मूल्य पाँच सौ पचास रुपए है, इसके अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट, एक्स परसेंट और बीस परसेंट के तीन बट्टे देने के बाद तीन सौ सत्रह दशमलव नौ रुपये में बेचा जाता है। यदि इसे टू एक्स परसेंट की एक ही डिस्काउंट पर दिया जाए, इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। मतलब इस सवाल को तुम बना लिए ना तो यूं समझ लो पूरा डिस्काउंट समझ गए। ये पूरे सेशन में अब तक हम जितना मतलब क्वेश्चन करवाए हैं उसमें अगर किसी सेशन में मतलब कोई जान प्राण है तो इसी सवाल में मेरे भाई जान है, नहीं तो मेरे भाई कोई भी जान नहीं था अब तक किसी भी सवाल में। ठीक है, यानी आप यहाँ पर गए और आपने एक टेडी बियर खरीदा टेडी डे के दिन देने के लिए, कितने का था, पाँच सौ पचास रुपया का। उस पर आपने जो है एक पंद्रह का, एक एक्स का और एक बीस का तीन डिस्काउंट दिया और बाद में टेडी की कीमत कितनी हो गई, तीन सौ सत्रह। जो आपको हमने तरीका सिखाया डिस्काउंट निकालने का, आप उसी तरीके से करेंगे भाई, आपको हम कोई और तरीका बताएंगे ही नहीं। आप बोलोगे गुरुजी पहला डिस्काउंट, गुरुजी दूसरा डिस्काउंट, गुरुजी तीसरा डिस्काउंट, और बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, फाइनल हो जाएगा। ठीक है, रेशियो हमेशा किसका निकालते हैं, एमपी का और एसपी का। ठीक है, पहला डिस्काउंट हमारा कितने का मिला है, तो पहला बोलोगे यहाँ पर पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू जानते हैं तो बोलेंगे सर यहाँ पर तीन बटे बीस होता है, यानी बीस रुपये में तीन का डिस्काउंट, तो सामान बीस का था और उसमें यहाँ तीन का डिस्काउंट बिकेगा कितने में, सत्रह में। दूसरा डिस्काउंट हमारा बीस परसेंट का है, यानी एक बटे पाँच, यानी सामान कितने का था तो पाँच का, और उसमें एक का डिस्काउंट तो बिकेगा कितने में, चार में। आप अपने तरीके लगाओगे लेकिन जो मैं सिखा दूंगा वो आप कभी सोच नहीं पाओगे, इसलिए जैसे बता रहा हूँ वैसे पढ़ते चलो, मजा आएगा। ठीक है, समझो मेरी बात को लेकर। तो ये पहला डिस्काउंट है और ये हमारा दूसरा रेशियो हो गया, हो गया। ठीक है, तीसरे का कोई अता पता नहीं है, लेकिन उसके बाद मुझे इतना पता चल गया कि पाँच सौ पचास रुपये का जो सामान है ना वो हमारा बिका है कितने में, तीन सौ सत्रह दशमलव नौ रुपये में। मैंने क्या सिखाया, इनका रेशियो लो। इनका रेशियो लोगे तो कैसे बनाओगे, तो यहां से दशमलव हटाओगे तो एक जीरो उठ के यहाँ चला आएगा। क्या आप इसे और काट सकते हैं किसी भी संख्या से, जरा आप सोचिए। ठीक है, फाइव वन मतलब यहाँ पे ये संख्या हो सकता है कहीं पर किसी से कट जाए। पचपन है हमारा तो ग्यारह से सात और तीन दस नौ एक दस, ग्यारह से कटेगा। ग्यारह से कटेगा तो मेरे भाई पाँच सौ बार में, और ग्यारह का दो गुना बाईस होता है नाइन्टी सेवन, आठ बार में मेरे भाई एटी एट हो जाएगा। ठीक है, और नौ बार में हमारा इतना हो जाएगा। अब ये किसी से नहीं कटेगा। जब ये किसी से नहीं कटेगा तो जो भी वैल्यू आती है उसको यहाँ पर लिख दिया जाता है। पाँच सौ के ऊपर में पाँच सौ, टू एटी नाइन के ऊपर में टू एटी नाइन।
उसके बाद में मैंने आपको क्या सिखाया, तो उसके बाद में मेरे भाई मैंने आपको सिखाया है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्या सिखाया है? Cross multiplication. ये वाला मेरे भाई क्रॉस में दोनों से मल्टीप्लाई होगा, यानी 500 की संगत किससे होगी? 4 से भी और 17 से भी, तो यहाँ इंटू चार आएगा, इंटू सत्रह आएगा, और यहाँ टू एटी नाइन की संगत इन दोनों से हो जाएगी, तो यहाँ पर मेरे भाई 20 भी आएगा और कितना आएगा, तो 5 भी आएगा। अब देखो ना कितने प्यार से यहाँ पर कट रहा है, तो 20 इंटू पाँच सौ होता है, जो कि इसके दोनों जीरो को उड़ा देगा, और उसके बाद में यहाँ 17 से ये कितनी बार में चला जाएगा, तो 17 बार में चला जाएगा। तो ये जो डी थ्री नाम का discount है, इसके पास में कितना बच जाएगा, पाँच इंटू चार बीस हो गया, और यहाँ पर कितना हो गया, सत्रह इंटू एक, यानी बीस रुपये का सामान सत्रह में मिला है, बीस का सामान सत्रह में मिला है, तीन का discount बीस पे, तो ओवरऑल पंद्रह परसेंट निकल जाएगा। हालांकि निकालना चाहते हो एक्स का मान, तो बोलोगे सर देखिए कितने का discount, तीन का, कितने के ऊपर में, बीस के ऊपर में, इंटू कितना, सौ परसेंट, तो यहाँ से आपकी वैल्यू जो निकल कर आई है, तो बोलोगे सर पंद्रह परसेंट का discount है। कितने का discount है, पंद्रह का discount है। तो यानी जो तीसरा वाला discount था वो कितने का था, तो पंद्रह का था। कितने का था मिश्रा जी, पंद्रह का था। अब कहा गया कि यदि इसे डबल पे टू एक्स पर एक बेचा जाए, इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। यानी अब हम कहते हैं कि मेरा जो वस्तु है वो पाँच सौ पचास है, ये अपने आप में कितने का है, तो सौ परसेंट का मान है। मैं इस पे discount देना चाहता हूँ, और कितने का, इसका डबल, यानी पंद्रह का डबल कितना होता है, तीस परसेंट। तो मैं सौ परसेंट के सामान में तीस की कमी करना चाहता हूँ, तो मैं बेचूंगा कितने में, सत्तर में, यानी कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो सत्तर परसेंट। यहाँ पे जीरो से जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म, आप बोलेंगे सात पच्चे पैंतीस, सात पच्चे पैंतीस और तीन अड़तीस, कितना में बिकेगा, तीन सौ पिचासी, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, Baahubali is the correct answer. ठीक है सर, इंडिविजुअल maths की फीस कितनी है? देखिए कल ही हमारा नया बैच आया है मेरे भाई, और ये नए बैच के बारे में आप लोगों को अच्छे से पता है। कल ही हमने आप लोगों के लिए अनाउंसमेंट किया। जितने बच्चे मेरे भाई हमारा लाइव बैच लेना चाहते हैं, जितने भी बच्चे हैं, तो हमारा सात फरवरी से नया बैच आ रहा है चैंपियंस फोर्टीन पॉइंट टू करके। आप यहाँ पर इस बैच में आराम से एनरोलमेंट ले सकते हैं, और जितने प्यार से हम आपको अभी सिखा रहे हैं उससे कई गुना ज़्यादा प्यार से आप इसमें सीखेंगे, क्योंकि इसमें आपको हमारे जो वक्त है वो आठ से नौ महीने हमें देना होगा सिलेबस को कंप्लीट कराने के लिए। कोशिश हमारी छः सात महीने के अंदर में ही होती है, बट फिर भी चूंकि बहुत डेप्थ लेवल तक आपको सिखाना है तो हम इतना वक्त लेके चलेंगे। तो जितने भी भाई हैं जो एकदम नए सिरे से तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, तो ये हमारा बैच आया है चैंपियंस फोर्टीन पॉइंट ओ, इसमें आप एनरोलमेंट ले सकते हैं। नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी फ़ीस है, दो सालों तक इसकी वैलिडिटी रहेगी कोर्स के ख़त्म होने के बाद तक में, ठीक है। और आप इसको जो है हमारे इस इंक्वायरी नंबर पर फ़ोन करके ले सकते हैं। बाकी जगह एक साल की वैलिडिटी होती है, हम बच्चों के लिए डबल रख देते हैं क्योंकि कई ऐसी परीक्षाएं होती हैं जो विलंब हो जाती हैं, वैसी स्थिति में मेरे भाई आपका नुकसान ना हो जाए, ठीक है। ये हमारा मोबाइल है, अ, मतलब एप्लीकेशन है आरजी विक्रमजीत करके, तो आप इसमें इंस्टॉल करके इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अंदर में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो इसके अंदर में तरीके से सारी लाइव क्लासेस मिलेंगी, जितना हम आपको पढ़ाएंगे सेवेंटी फाइव परसेंट से एट्टी परसेंट हम आपको लाइव क्लासेस देंगे।
दस से बीस परसेंट आपकी रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल होंगी ताकि आपके सिलेबस को सही समय पे लेके आया जा सके। इसमें सारे क्लासरूम शीट मिलेंगे जो एकदम तरीके से होंगे, ठीक है। सारे टाइप्स उसके अंदर में बटे हुए होंगे, सारे लेवल होंगे, सभी परीक्षाओं के क्वेश्चन होंगे। हर चैप्टर के खत्म होने के बाद में एक प्रैक्टिस शीट भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। क्लासरूम शीट अलग होती है, प्रैक्टिस शीट अलग होती है। क्लासरूम शीट डेढ़ सौ सवालों का होता है, प्रैक्टिस शीट भी सौ से डेढ़ सौ सवालों का होता है, ताकि गणित के अंदर में ज़बरदस्त प्रैक्टिस करा सके। मतलब यूँ समझ लीजिए कि टोटल इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में जितना आपको पूरा क्वेश्चन मिला लीजिए और एक क्लास में एक चैप्टर का एक अकेला क्वेश्चन आप मिला लीजिए, जैसे यहाँ पर तो वो बराबर होगा आपको, ठीक है। हर चैप्टर में दो सौ तीन सौ क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। उसके बाद में उसके नोट्स भी आपको दिए जाते हैं और हर एक चैप्टर का आपका जो टेस्ट है वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है। आपने परसेंटेज पढ़ लिया तो परसेंटेज का टेस्ट मिलेगा एप्लीकेशन के अंदर में, उसको आप अटेम्प्ट करेंगे लाइव और तब आपको पूरा बेनिफिट मिल पाएगा, ठीक है। सेक्शनल टेस्ट भी मिलेगा और मेन भी मिलेगा और साथ में एक सेपरेट जो है वो आपको डाउट ग्रुप भी प्राइवेट दिया जाएगा कि आपको कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पर इस डाउट ग्रुप में जाइए, बच्चों से पूछिए, आपकी सहायता होगी। ये जो प्राइवेट डाउट ग्रुप रहता है यहाँ पर, ये मेरे भाई एक तरीके से टॉपर्स के गाइडेंस के अंदर में रहता है, जहां पर जो बच्चे हैं वो पूछ सकते हैं। मतलब आप अगर कुछ भी पूछोगे तो जितने भी हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो सारे के सारे इस ग्रुप में होते हैं और आपको गाइड करेंगे, आपको सही रणनीति बताएंगे कैसे आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसे ले सकते हो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से और ये इसका इंक्वायरी नंबर है। नया बैच आ रहा है सात फरवरी से, जुड़ेंगे शुरू से तो फायदा ज़्यादा होगा, ठीक है। आइए चलिए यहाँ पे तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कोई भी समस्या होगा तो कॉलिंग नंबर पे कॉल कर लेना। आ जाओ भाई, दस का, पंद्रह का, बीस का एक discount हमारा किसके बराबर में होगा? आप चाहो तो रेशियो से निकाल लो, आप चाहो तो सक्सेसिव लगा लो, कोई भी फॉर्मूला आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो देखो पहला discount है दस का, दूसरा discount है मेरे भाई पंद्रह का, और तीसरा discount किसका है, बीस का है। चलो एक काम करते हैं, इसको रेशियो से बताते हैं क्योंकि कई हम सक्सेसिव से बहुत सारा बता चुके। दस परसेंट का मतलब एक बटे दस होता है, पंद्रह का मतलब तीन बटे बीस होता है। बोलोगे सर कैसे लिख रहे हो, सौ से भाग कर दो, बीस को सौ से भाग करो एक बटे पाँच होता है। यानी पहले discount का मतलब यहाँ पर दस रुपया का सामान था, एक का discount के बाद में बिका कितने में, नौ में। यहाँ पर बीस रुपये का सामान था और तीन के discount के बाद में बिका कितने में, सत्रह में। यहाँ पर पाँच रुपये का सामान था, एक का discount के बाद बिका कितने में, चार में। इस तरीके से हमने यहाँ पर लिख लिया। चार से अगर हम काटेंगे तो पाँच बार में, पाँच इंटू पाँच पच्चीस, पच्चीस इंटू दस हमारा हो जाएगा मेरे भाई ढाई सौ, ठीक है। और यहाँ पर ये हमारा कितना हो जाएगा, तो सत्रह का नौ गुना, सत्रह का नौ गुना मेरे भाई कितना होगा, एक सौ तिरपन। सत्रह नवा कितना हो जाएगा, एक सौ तिरपन। ढाई सौ के सामान को एक सौ तिरपन में दिया जा रहा है, ढाई सौ के सामान को एक सौ तिरपन में दिया जा रहा है, कितने का discount है। अब आप लोग यहाँ पर कैलकुलेट करोगे कितने कितने का है, हम उतना नहीं बताएंगे, हम सीधा बताएंगे जो वो समझना। चार गुना कर दो, इसका चार गुना कितना होता है ढाई सौ का, तो इसका चार गुना मेरे भाई हज़ार होता है। और यहाँ पर इसका चार गुना कितना होगा, तो बोलोगे सर छः सौ बारह।
अब यहाँ पर देखो कमी कितने की है, तो बोलोगे हज़ार में से 612 घटा दीजिए तो बोलेंगे सर तीन सौ अट्ठासी, थ्री डबल एट, यानी ये वाला ऑप्शन है यहाँ पे। समझ में आ रहा है बात? यहाँ पे कितने की कमी है, थ्री डबल एट की, थ्री डबल एट को दस से भाग कर दो तो थर्टी एट पॉइंट एट हमारा उत्तर आएगा। ये कुछ हमारे तरीके होते हैं, ठीक है। एक तो हो गया बच्चों की तरह डिवाइड करके बट्टे में ढाई सौ इंटू करो, दूसरा यहाँ हजार बना के कर लो, वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। आओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे भाई यहाँ पर देखते हैं और अगला सवाल समझते हैं क्या है। बीस, पाँच और दो का जो है तीन discount किसके बराबर है, तो फटाफट इसका आंसर कहाँ पर देना है, तो कमेंट बॉक्स में। कहाँ पर देना है भाई, तो आंसर इन कमेंट बॉक्स यहाँ पे, ठीक है। वीडियो के एंड में इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देंगे और जितने बच्चे इसका आंसर देंगे हमारी तरफ से उनको हार्ट मिलेगा, प्रॉमिस, पक्का वाला, ठीक है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला सवाल देखते हैं। यूपी एएसआई का ये सवाल है और अभी आपको पता है कि एक यूपी में एएसआई पोस्ट की भी बहाली आई हुई है, ठीक है। तो इसके ऊपर मतलब सेम पैटर्न के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, तो इसको पढ़ लीजिए, बना लीजिए, आपको थोड़ा लेवल जो है उनका पता चल जाएगा क्या है क्या नहीं है। बारह परसेंट का discount देने के बाद भी एक वस्तु पर दस परसेंट के लाभ पर बेचा गया है, तो लागत मूल्य से अंकित कितना प्रतिशत अधिक था। मैंने आप लोगों से एक बात कहा है, हमेशा कहा है कि जीवन में discount को और एक तरीके से प्रॉफिट को बैलेंस करने के लिए एक ही फॉर्मूला आता है। थोड़ी तबीयत खराब है यार, दूसरा खांसी है ना, बहुत परेशान करता है हमको ठंडी में, जहाँ सर्दी आता है फिर उसके बाद बोलता है तुम पढ़ाओ कैसे पढ़ा रहे हो, हम भी बोलते हैं तुम आओ कैसे आ रहे हो। आइए चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया, मैंने आपसे कहा था कि जहाँ पर discount का यानी बट्टे का और लाभ और हानि का जो परसेंटेज का जहाँ पर भी तालमेल आ जाए वहाँ पर हम आपको एक फॉर्मूला दिए थे, समझ गए। मैंने ये भी कहा था कि जीवन में हर कुछ भूल जाना लेकिन इस फॉर्मूले को मत भूलना, वो है एमपी अपॉन सीपी बराबर हंड्रेड प्लस माइनस मेरे भाई प्रॉफिट या लॉस और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा तो हंड्रेड माइनस discount हो जाएगा। ये हमारा वो फॉर्मूला था और इसी के ऊपर मैं आपको सारी बातें फिट करनी थी, तो इसके ऊपर मैं ज़रा फिट करिए। तो बोलेंगे सर यहाँ पर देखिए एमपी अपॉन में सीपी हमारा हो गया, ठीक है। आप ये बताइए बारह परसेंट का discount है तो सौ में बारह घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, अठासी आ जाएगा। और उसके बाद में दस परसेंट का लाभ है, सौ में दस का लाभ कितना हो जाएगा, एक सौ दस। तो क्वेश्चन में यहाँ पर यह बोला गया कितना परसेंट अंकित मूल्य ज्यादा है क्रय मूल्य से, कितना प्रतिशत ज्यादा है। हमने कहा भैया देखो ग्यारह से काटो दस बार में, ग्यारह से काटो आठ बार में, आठ रुपए के सामान को दस बनाया गया है, कितना ज्यादा है मेरे भाई, तो बोलोगे आठ के सामान को दस बनाया गया, दो ज्यादा है, कितने के ऊपर में, आठ के ऊपर में, इंटू कितना, सौ परसेंट। बच्चा बच्चा भी यहाँ बता देगा।
कोरिया का भी बच्चा जो है बता बता देगा कितना होगा, पच्चीस, समझे। लेकिन कोरिया का बच्चा भी कब बताएगा मिश्रा जी, जब हमारा वीडियो देख रहा होगा, उसको भी फॉर्मूला पता होगा, पता नहीं है तो क्या करेगा बताइए। तो बड़ा हालत आजकल ख़राब है, बच्चे जो हैं यहाँ पर कुछ भी पढ़े जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि मास्टर लोग कुछ भी पढ़ाए जा रहे हैं। सही तरीका हमने देखा, आज एक वीडियो देख रहे थे, बहुत भारी संख्या में बच्चे लाइव बैठे हुए थे और हमने देखा यार एक इतनी सी सवाल को बीस लाइन में लपेटा जा रहा है। हमने कहा यार कैसे बच्चे सक्सेस करेंगे यार, ये बताओ। वो इतना लंबा लंबा अप्रोच पेपर में सीख के जा रहे हैं, ठीक है, और लगाएंगे भी पेपर में वहीं, तो उनकी गलती थोड़ी होगी यार। उन्होंने जो विश्वास दिखाया किसी के ऊपर में, फिर वहां पर क्या हुआ कि उनको वो क्वालिटी नहीं मिल पाई, वो एक तरीके से तरीके नहीं मिल पाए सवाल को बनाने के। वो तो एकदम गुरु भगवान सब मान के बैठा हुआ है वहाँ पे बच्चा उसको, और कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसमें मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, बस मैं आपसे ये कह रहा हूँ जो भी सवाल की पॉसिबिलिटीज़ है आप उसको सीखिए। हो सकता है किसी टीचर को आपको नहीं पता हो तो आप अपनी मेहनत के दम पे सीखिए, ठीक है। इसमें कहीं ना कहीं गलती आपकी भी हो सकती है, इस बात का ध्यान रखें। तो अपने तरीकों को बदलिए, क्योंकि जो सीख रहे हैं शायद हो सकता है वो उस सवाल का बेस्ट अप्रोच ना हो। देखिए हमने क्या, भाई हम आप लोगों के जगह पे थे ना, जब हम लाइब्रेरी में पढ़ाई करते थे, तो मान लीजिए कोई सवाल है, जब मैं तैयारी कर रहा था, मैं अपनी प्रिपरेशन स्टेज की बात मैं बता रहा हूँ, कोई सवाल है, जब हमने मॉक टेस्ट दिया, वहाँ पर एकदम ऐसा लंबा चौड़ा अप्रोच आ गया। मैंने कहा यार ये है ना, ये मतलब मैं पेपर में लगाऊंगा ना, मेरे को पता है मैं फेल हो जाऊंगा, ठीक है, मेरा टाइम इतना वेस्ट हो जाएगा। तो मैं कई बार बैठ बैठ के उसके तरीके निकालूंगा कि इसका ये बेस्ट अप्रोच हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, दोस्तों से आसपास से डिस्कस करूंगा, ठीक है। जो हमारे एक लाइब्रेरी में हमारे सर थे, राम सर करके हैं, और उन्हीं के गाइडेंस में मैंने पढ़ाई की, ठीक है। आप लोग शायद जानते भी नहीं होंगे अभी उनको, क्योंकि वो ऑनलाइन नहीं पढ़ाते, ऑफलाइन ही पढ़ाते थे। उनसे मैं उन सवालों को डिस्कस करूंगा, उसके बेस्ट अप्रोच निकालूंगा। इस दौरान मुझे काफ़ी सारी नई चीज़ें पता चली। जब आप किसी चीज़ के ऊपर में मेहनत करते हो ना, आपको मेरे भाई दस रास्ते पता चल जाते हैं। तो इसलिए कभी भी जो चीज़ आपने सीखा है उसको बेस्ट मत मानो। मैं भी जो पढ़ा रहा हूँ उसको बेस्ट मत मानो, जरूरी नहीं है कि उस सवाल का सबसे बेस्ट अप्रोच यही हो सकता है, इसके अलावा भी कई सारे तरीके हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप हमेशा अपने टाइम सेविंग कंसेप्ट्स को सीखिए, टाइम लूजिंग कंसेप्ट्स को मत सीखिए, मेहनत करिए उसके ऊपर में, ठीक है। ध्यान रखिए, सोलह परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद सोलह परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए एक दुकानदार को दो सौ दस रुपए के क्रय मूल्य की वस्तु का अंकित मूल्य कितना रखना चाहिए? वही फॉर्मूला जो बताए थे, ठीक है। इस फॉर्मूले के अंदर में क्या क्या टर्म है बताओ, एमपी है, सीपी है, उसके बाद में यहाँ पर हंड्रेड प्लस माइनस प्रॉफिट या लॉस है, और उसके बाद में यहाँ पर मेरे भाई डिस्काउंट है। अब अगर आप देखोगे तो चार चीजें दी गई हैं, किसी भी तीन का मान देके चौथे का पूछ लेगा, किसी भी तीन का मान देके चौथे का पूछ लेगा, तो बस यहाँ पर यही है। अगर हम बात करेंगे तो दो सौ दस रुपए के क्रय मूल्य की वस्तु, वस्तु की कीमत कितनी है, दो सौ दस है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मार्केट प्राइस। प्रॉफिट की बात अगर हम करेंगे सोलह का लाभ, सौ में सोलह का लाभ एक सौ सोलह, और डिस्काउंट की बात करेंगे सौ में सोलह यानी चौरासी हो जाएगा। अगर हम काटेंगे तो इक्कीस से दस बार में और इक्कीस से मेरे भाई चार बार में, चार से काटेंगे दो बार में आठ और नौ बार में छत्तीस, तो एमपी का मान कितना होगा, दस इंटू उनतीस यानी हो जाएगा मेरे भाई दो सौ नब्बे। ऑप्शन नंबर जो ए है वो हमारा करेक्ट आंसर है।
ठीक है, चलिए समझ गए बात को लेकर। आइए, तो जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है आप उससे बनाइए, बहुत आसान से आप बना पाएंगे। अगला सवाल पढ़िए जल्दी से, क्या बोला गया है। कहा गया है कि मीरा ने 10% की discount देने के बाद बैग पे इतने का लाभ कमाया, बैग का अंकित मूल्य इतना है, लागत कितना होगा। सेम चार टर्म में तीन का मान दे दिया, चौथा निकाल लोगे तो भैया फॉर्मूला लगा लेना, होमवर्क है तुम्हारे लिए। आज हम क्वेश्चन ज्यादा रिपीट करके लेकर आए हैं क्योंकि आज हम चाहते हैं आप प्रैक्टिस ज्यादा करो। ठीक है, आइए चलिए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एक सवाल 2023 में क्या पूछा गया, पढ़ो जरा। एक वस्तु का चिन्हित कीमत 3675 थी, विक्रेता ने अपने बिक्री पर 12% का discount पेश किया और परिणाम स्वरूप 2% का नुकसान हुआ, कमोडिटी की लागत मूल्य। सेम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया, एक तरफ मार्केट प्राइस दिया है, एक तरफ discount दिया है, एक तरफ आपको लॉस दिया हुआ है और आपसे पूछा क्या है तो कॉस्ट प्राइस पूछा गया है। बता सकते हैं, बस आपको फॉर्मूला का प्रयोग करना है, उसके अंदर वैल्यू रखनी है और आपका ये उत्तर आ जाएगा। और प्रैक्टिस आप लोग करिएगा, छोड़िएगा मत, क्योंकि अगर यहाँ आप मेरे द्वारा दिए गए दो सवालों को नहीं बना सकते हैं ना, तो पेपर में क्या गारंटी है कि जो क्वेश्चन आएगा वो आपसे बनेगा, नहीं बनेगा। नोट कर लिए मिश्रा जी क्वेश्चन नंबर ना, क्लास के बाद में सबको क्वेश्चन सॉल्व करना है और आपको भी उत्तर देना है कमेंट बॉक्स में, समझे ना जाके। ठीक है, आइए चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं। जीडी का यहाँ पर क्या बोला गया, पढ़िए जरा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है यहाँ पे। और क्वेश्चन में ये बोला गया है, एक कंपनी तीन प्रकार का discount देती है। पहला प्रस्ताव 25-5 का है, दूसरा हमारा 20-10 का है, तीसरा 15-15 का है। बताइए कौन सा ऑफर सबसे बढ़िया होगा। आप लोगों के लिए जो हम शॉर्ट्स वीडियोस का सीरीज चलाए हैं और जिसकी हमने अनाउंसमेंट भी की थी, मैंने आपको ये भी बोला था मेरे भाई, समझना इस बात को कि एक बड़ा प्यारा सा हमारा चैनल है और ये चैनल आप लोगों के लिए ही मैंने शुरू किया था। ठीक है, अगर आप यहाँ देखोगे तो यूट्यूब पर जाओगे, ठीक है, तो आप यहाँ पर जो है जाओगे ना और यहाँ सर्च करोगे मेरे भाई, यहाँ पर मैथ्स विजार्ड, मैथ्स विजार्ड करके एक आप लोगों के लिए चैनल बड़ा है, बड़ा जबरदस्त मतलब, और आप लोगों ने जो प्यार दिया भाई साहब, मजा आ गया। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर जाओगे तो इसके ऊपर में कुल मिलाकर अभी काफी तेजी में बच्चे जुड़े हुए हैं। ठीक है, 7,18,000 के करीब में। मैं आप लोगों के लिए इसके ऊपर मैं क्या करवा रहा हूँ ज़रा वो समझिए। अभी मुझे इतना पता है कि आप लोगों के पेपर में काफ़ी कम समय है, ठीक है, एक एक सेकंड एक एक मिनट जो है वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए हमने यहाँ पर ये निर्णय लिया है कि एक एक मिनट की इक्यावन वीडियो आपके लिए बनाएंगे और उन इक्यावन वीडियो के माध्यम से पूरा गणित का हम आपका रिवीजन करवा देंगे। कई ऐसी बातें हैं, बस आप एक बार थोड़े से फॉर्म में रिवाइज कर लो ना तो क्लियर हो जाता है। तो हमने यहाँ पर आप लोगों के लिए UP Police का यहाँ पर पूरा का पूरा जो है UP Police और जीडी का पूरा शॉर्ट्स का एक सीरीज हमने चला दिया। कितने वीडियो का? इक्यावन महत्वपूर्ण सवाल, ठीक है। और इसके अंदर में वो सारे कंसेप्ट्स की हम रिवीजन करवा रहे हैं जो आप लोगों को 21 दिन 21 मैराथन के में हम पढ़ाए हैं, वो सभी सवाल जो एक मिनट में किए जा सकते हैं, ठीक है। पहली वीडियो, दूसरी वीडियो, तीसरी वीडियो, चौथी वीडियो, पांचवी वीडियो, तो कुल मिलाकर एक एक दिन में इसके अंदर में तीन वीडियो आपको मिलेगी।
ठीक है। और यहाँ पर आपको सारे शॉर्ट्स मिलते चले जाएंगे। कोई बच्चा अगर एक दिन में भी पूरे के पूरे वीडियो को निपटाना चाहेगा ना, वो भी कर सकता है। किस तरीके से या कौन सा सवाल आपके पेपर में आ जाए कोई नहीं जानता है, और किस तरीके से आपको फायदा मिल जाए ये भी कोई नहीं जानता है। तो तरीके से यहाँ पर पूरा का पूरा रिवाइज कर लीजिएगा आप लोग यहाँ पे प्रॉपर वे में सारे शॉर्ट्स से, ठीक है। और ये आपका अपना चैनल है, इसको यहाँ पर जाके इसे टिप दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। समझ गए बात को लेके। तो मैथ्स विजार्ड आदित्य रंजन, ये सात लाख अट्ठारह हजार सब्सक्राइबर हैं और बहुत जल्दी ये वन मिलियन भी होने वाले हैं सीरीज के बाद में, तो बड़ा अच्छा लग रहा है। आप लोग जो है इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक हम इसमें प्रोवाइड करवा देंगे, बाकी सर्च कर लोगे तो आ ही जाएगा। तो आ जाओ यहाँ पर, उसी के अंदर में ये शॉर्ट्स, ये कैसे याद आ गया, मैंने अभी हाल फिलहाल उसके अंदर में इसकी रिकॉर्डिंग की हुई है और ये हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आसान भाषा में बताते हैं, जब भी ऐसा होता है कि आप दुकानों में जाते हो, एक दुकान में गए वहां पर पच्चीस और पाँच का आपको डिस्काउंट मिला, दूसरे दुकान में आप यहाँ पर गए तो मेरे भाई बीस और दस का मिला। तो इस सवाल से इसीलिए याद आया क्योंकि उसके अंदर ये सवाल हम करवाए हैं। तीसरे में गए तो पंद्रह और पंद्रह का मेरे भाई डिस्काउंट मिला। बोला गया सबसे बढ़िया ऑफर कौन सा है, तो आपके लिए सबसे बढ़िया ऑफर कौन सा होगा वो कैसे पता करेंगे। तो पहले बोलेंगे सर देखिए इनको जोड़िए, कितना आ रहा है तीस, पच्चीस पाँच तीस, बीस दस तीस, पंद्रह पंद्रह तीस। जब सबको जोड़ने पर वैल्यू समान हो तो इनका डिफरेंस निकालते हैं। यहाँ पर इनका अंतर कितने का है तो बीस का अंतर है, यहाँ पर अंतर कितने का है दस का अंतर है, पंद्रह और पंद्रह का अंतर कितना है जीरो का है। तो मेरे भाई जिसके अंदर में जितना ज्यादा डिफरेंस, जिसके अंदर में क्या होगा जितना ज्यादा डिफरेंस उतना ज्यादा डिस्काउंट मेरे भाई। तो सबसे बढ़िया डिस्काउंट कौन सा होगा, तो बोलोगे सर पच्चीस और पंद्रह का। कौन सा होगा, तो पहला वाला ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। इस बात को समझिए, गैप ज्यादा डिस्काउंट ज्यादा। यहां पर अगर गैप देखोगे तो ज्यादा है, ज्यादा गैप का मतलब बड़ा डिस्काउंट, बड़ा डिस्काउंट का मतलब यहां पर पहला प्रस्ताव, पहला प्रस्ताव का मतलब ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ध्यान रखें, डिटेल में हम लोग नहीं जाएंगे, क्यों है कैसे है क्या है वो बैचेज में हम लोग डिस्कस करते हैं, वहां कर लेंगे। आइए सेम, एक कंपनी निम्नलिखित पेशकश करती है, सेम वाला सवाल है हमारा यहाँ पर, तो ग्राहक के लिए कौन सा ऑफर बेस्ट होगा। देखते बोलोगे पच्चीस पाँच का गैप बीस का होता है, बीस दस का गैप दस का होता है, बाईस आठ का गैप चौदह का होता है। सबसे ज्यादा गैप इस केस में है तो पहला वाला सही होगा, option number C correct answer है। अब बताओ फिर बच्चा क्या बोलता है, पेपर टफ आया था। कहाँ से टफ आया भाई, तरीके नहीं पता है तो पेपर को टफ बता दिया, मतलब गजब हाल है, पूरा थोड़ी कैलकुलेट करना होता है। सम देखो सेम है तो काम खत्म करो वहां पे। आ जाओ चलो छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखो क्या बोला गया भाई, पढ़िए यहाँ पर। तो क्वेश्चन में बोला गया है कि रमेश को आठ सौ रुपए के अंकित मूल्य वाली एक पुस्तक पर दो प्रस्ताव प्राप्त हो रहे हैं, या तो वो बीस परसेंट का प्रत्येक दो डिस्काउंट ले ले, बीस बीस का दो डिस्काउंट ले ले, पहला डिस्काउंट कितने का ले ले भाई, बीस परसेंट और बीस परसेंट, ये उसका पहला प्रस्ताव है, ठीक है। और उसके बाद में नहीं तो दूसरा प्रस्ताव क्या है, दूसरा यहाँ पर यह है कि वो तीस परसेंट का ले ले और कितने का ले ले, दस का। यदि रमेश ने दूसरी योजना को बेहतर चुना या यदि रमेश ने दूसरी योजना से बेहतर योजना चुनी तो उससे कितने अधिक की बचत हुई, ठीक है।
यहाँ पर मैं तो यहाँ पर सेम बात बोल रहा हूँ आपको, क्या बोल रहा हूँ समझिए बात को लेकर। ये discount आपका किसके बराबर है और ये discount आपका किसके बराबर है, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर देखिए पहली बात 20 और 20 बोला ना, रमेश को 800 रुपए के अंकित मूल्य वाली एक पुस्तक पर दो प्रस्ताव प्राप्त हो रहे हैं, या तो 20% की प्रत्येक की दो क्रमिक छूट या 30 और 10 की दो क्रमिक छूट। यदि रमेश ने दूसरी योजना से बेहतर योजना चुनी तो उसे कितनी अधिक की बचत की होगी, ठीक है। यहाँ पर तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम एक बार दोनों में discount निकालते हैं, इसमें discount मिलेगा कितना, दोनों का हम परसेंटेज discount निकालते हैं तो पता चल जाएगा। इसका जो discount है वो कुछ ऐसा होगा, 20 प्लस 20 माइनस 20 इंटू बीस बटे सौ मेरे भाई होगा यहाँ पर, ये हमारा इसका discount होगा। अब जब ये हमारा discount होगा तो इसमें हम यहाँ पर जो है वो कितना दे रहे हैं, तो बोलोगे सर जीरो जीरो से जीरो जीरो खत्म, चालीस में से चार गया तो कितना हो जाएगा, छत्तीस परसेंट हो जाएगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करेंगे इस वाले के मैटर में तो ये हो जाएगा तीस प्लस दस माइनस तीस इंटू दस बटे सौ, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, तो बोलोगे सर चालीस में से तीन गया तो कितना हो जाएगा, ठीक है, चालीस में से छः गया, हाँ चालीस में से तीन गया तो कितना हो जाएगा, सैंतीस परसेंट का हमारा discount हो जाएगा। इस केस में हमें कितने का discount मिला, छत्तीस, और इसमें हमें कितने का discount मिला, सैंतीस। इसीलिए बोला था गैप ज्यादा discount ज्यादा, गैप कम discount कम यहाँ पे। अब क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला गया है, कितने का डिफरेंस है, तो एक परसेंट का डिफरेंस है। तो यहाँ पर बोला होता कितना अधिक बचत किया होता, तो एक ही परसेंट किया होता, समझ रहे हो बात को लेकर। मानो उसने ये ये योजना चूज कर ली थी शुरू में, ठीक है, अब उसका मन बदल गया कि नहीं हमको ये वाला लेना है, तो इस केस में बचत कितने का होगा, तो एक परसेंट का वो बचत कर लेगा। पहले छत्तीस मिलता था, अब सैंतीस मिलेगा, एक परसेंट ज्यादा मिलेगा। यानी यहाँ पर बोलेंगे तो आठ सौ का एक परसेंट कितना हो जाएगा, आठ सौ इंटू एक बटे सौ, तो आठ रुपया का जो है वो क्या हो जाएगा, बचत हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया बात यहाँ पे। आइए चलिए अब कुछ ऐसे सवाल देखिए आप लोग, मतलब जहां पर आपको जो बट्टा मिलता है ना वो वस्तुओं के ऊपर में मिल रहा होता है, ठीक है। आप इतने आर्टिकल लेकर जाओ, आपको इतने आर्टिकल हम मुफ्त में देंगे। अब ये वाले सवाल आप कैसे करोगे, तो आप यहाँ पर बोलोगे सर देखिए बड़ा ही प्यारा सवाल होता है ऐसे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि मैं एक दुकान में हूँ, कुछ बाई मतलब ये वाले सवाल जीडी में, UP Police में, सीएचएसएल में, इन परीक्षाओं में ज्यादा आते हैं, मेंस में इसका ये सवाल नहीं है, ठीक है। अब कुछ ऐसे वाले सवाल हम लोग देखते हैं कि पांच खरीदिए और तीन मुफ्त पाइए, मिलता है कि नहीं मिलता है? आजकल देखो ना सारा buy one get one free, ठीक है, buy two get one free, ऐसे कर करके रहता है। तो असल में उसमें discount कितना होता है, तो हम किसी दुकान में गए और किसी दुकान में गए तो वहां पर क्या है, तो वहां पर ये वाला स्कीम चल रहा है, और क्या चल रहा है, buy three get two free, buy three and get two free, तीन खरीदिए दो मुफ्त में लेकर जाइए।
इसका मतलब उसके दुकान में कितना आर्टिकल रखा हुआ है, तो इसका मतलब उसके दुकान में पाँच आर्टिकल रखा हुआ है। मान लीजिए हर एक आर्टिकल की कीमत एक एक रुपए है, हर एक आर्टिकल की कीमत मेरे भाई कितने हैं, एक एक रुपए है। तो मार्केट प्राइस हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे एक दो तीन चार पाँच, तो यानी अगर हम बात करेंगे तो मार्केट प्राइस उस वस्तु की कितनी हो जाएगी, पाँच रुपए। ठीक है, हमें दुकानदार ने क्या बोला, हमें बोला सर इसमें से आप है ना तीन खरीद लो, दो हम आपको फ्री में दे देंगे। यानी दुकानदार ने हमें ऑफर क्या किया, तो दुकानदार ने कहा सर इसकी पेमेंट कर देना, इसकी कर देना, इसकी कर देना, और बिल में इसकी पेमेंट हम कितनी करवा देंगे, जीरो करवा देंगे। यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो हमने उस, उसने हमें सेल कितने में किया, उसने हमें बेचा कितने में, एक रुपए, एक रुपए, एक रुपए, कितने में, तीन में। तो जो discount हमें मिला वो कितने का मिला, तो पांच में से तीन घटा दीजिए, दो का discount मिला। कितने के ऊपर में मिला, पांच के ऊपर में, इंटू कितना, हंड्रेड। तो हम यहाँ पर सीधा इस लाइन से यहाँ पर यहाँ कैसे डायरेक्ट पहुंच सकते हैं बताइए। तो बोलेंगे सर बात ऐसा है, जितना फ्री मिल रहा है वो आपका discount है, और वो जो फ्री मिल रहा है वो कितने आर्टिकल्स के ऊपर में मिल रहा है, तो तीन प्लस दो यानी पांच आर्टिकल के ऊपर में। तो आज के बाद ये बाई एक्स गेट वाई वाला जो भी कहानी रहेगा, तो जितना फ्री रहेगा उसको ऊपर में रखना, बट्टे में क्या कर देना टोटल, और इंटू क्या कर देना हंड्रेड। तो पांच से काटोगे तो यानी यहाँ पर कितने का discount है, तो चालीस परसेंट का discount है। कितने का discount है भाई, चालीस का। तो वैसे ही यहाँ पर देखिए मुफ्त कितना मिला, तीन मिला। कितने के ऊपर, पांच प्लस तीन हमारा आठ के ऊपर, और तीन बटे आठ इंटू सौ कितना हो जाएगा भाई, ये discount है। तो तीन बटे आठ हमारा होता है साढ़े सैंतीस, कैलकुलेट कर लेना। एक बटे आठ हमारा होता है साढ़े बारह, दो बटे आठ होता है पच्चीस, और तीन बटे आठ कितना हो साढ़े सैंतीस, कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो बउआ सवाल था मेरे भाई यहाँ पर। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर देखते हैं, यहाँ पर क्या बोला गया पढ़िए। कहा गया बीस चूड़ियां खरीदने पर रिया को पांच मुफ्त मिलती है, discount कितने का है। हर एक बच्चे से हम उत्तर चाहते हैं और लाइक के साथ में चाहते हैं। कोई भी मेरे भाई यहाँ पर ऐसा ना हो जो उत्तर ना दे, और कोशिश करो बिना कलम उठाए इसका उत्तर देने की। हर कोई कमेंट बॉक्स में आंसर दे भाई जल्दी से। बोलोगे सर पांच बटे पच्चीस एक बटे पांच एक बटे पांच कितना होता है, जल्दी से बताओ। बोलोगे गुरुजी बीस परसेंट। यही मजा है सीखने का, ठीक है। कितना मुफ्त मिला हमको, पांच। टोटल कितना, बीस और पांच हमारा पच्चीस, इंटू कितना करेंगे बाबू, तो बोलोगे सौ परसेंट। यहाँ पे ये हमारा हो जाएगा discount, ये हमारा हो गया पांच और ये हमारा हो गया बीस, तो यहाँ पर हो जाएगा बीस परसेंट का discount. Option number B for Baahubali correct answer है, ठीक है। तो यहाँ पर आज का हमारा सेशन होता है बड़ा प्यारा प्यारा खत्म, और अभी दो सवाल अभी खत्म नहीं है। यहाँ पे एक और सवाल है, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वो देखिए क्या कहा गया। उनतीस नंबर सवाल भी देखिए बोला गया, एक कंपनी अलग अलग तरीके के यहाँ पर discount देती है और ये देखो जीडी का सवाल है और क्या बोला गया, बोला गया उसका पहला ऑफर क्या है, दस और बीस का दो discount, दूसरा है बाई वन गेट वन, तीसरा है बाई फाइव गेट थ्री, पांचवा है बाई फाइव गेट सिक्स। बोला गया which scheme has the minimum discount percent, मतलब सबसे कम discount कौन दे रहा है। इसको तो पहले ही मेरे भाई काट देना। पूछो क्यों यार, पांच खरीद रहे हो और छह फ्री मिल रहा है, समझ रहे हो बात को लेकर, लेकिन नहीं, पांच खरीदे छह पाओ, ये बाई छह पाओ का मतलब देखो सबका मैं अलग अलग बता दूंगा यहाँ पे, समझिए मेरी बात को लेकर, ये कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब अगर इस सवाल को आपने कर लिया ना तो इस सवाल को करने का मतलब एक तरीके से पूरा का पूरा रिवीजन हो जाना आपका, पूरा रिवाइज हो जाना आपका कि हाँ आपने जो भी पढ़ा है। तो हर एक स्कीम का हम discount निकालते हैं। पहले स्कीम में दस और बीस का discount है, तो बोलेंगे सर दस प्लस हमारा हो जाएगा बीस और हमारा माइनस दस इंटू बीस बटे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा यहाँ पे। तो ये हमारा कितने का उत्तर आएगा, तो बोलेंगे सर तीस में से दो घटा दीजिए, तीस में से दो घटाएंगे तो अट्ठाईस परसेंट, कितना आ जाएगा अट्ठाईस percent. Buy one get one free, तो इसमें यहाँ पर फ्री कितना मिला एक, अपॉन में कितना दो, इंटू कितना मेरे भाई, तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे। तो हम बोलेंगे सर ये हमारा कितना हो जाएगा पचास, यानी ये हमारा हो जाएगा फिफ्टी परसेंट का हमारा discount हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर buy five get three free, तो जितना फ्री मिला उसको ऊपर में और बट्टे में कितना कर देंगे टोटल पांच और तीन आठ, इंटू कितना करेंगे सौ परसेंट, तो बोलोगे सर यहाँ पर ये हो जाएगा साढ़े सैंतीस परसेंट। ठीक है, अब यहां पर समझना मेरे भाई, इसमें क्या बोला गया, पांच खरीदे छह पाओ। लोगों को क्या लगता है गेट सिक्स फ्री, छह मुफ्त पाओ, तो वो यहां पर क्या करेंगे, फिर वो यहां पर छह लेंगे और छह और पांच बटे ग्यारह कर देंगे, इंटू कितना करेंगे सौ परसेंट। ये टोटल गलत कंसेप्ट है, ये टोटल गलत है। यहां पर छह के साथ में कहीं पर मुफ्त पाओ या छह के साथ में फ्री नहीं लिखा गया। इसका मतलब पता है क्या है, आप किसी दुकान में गए, देखो यहाँ पे इसका मतलब मैं थोड़ा शाब्दिक अर्थ आपको बताता हूँ। पांच खरीदिए और छह पाइए, यानी आप यहाँ पर बाई करेंगे कितना, तो बाई करेंगे यहाँ पर पांच, तो आपके बैग में कितना रख दिया जाएगा, आपके बैग में छह रख दिया जाएगा। यानी कहने का मतलब आपको एक आर्टिकल फ्री में दिया जाएगा। आपको एक आर्टिकल कितना दिया जाएगा, आप पांच को खरीदे आपको छह को मिला, फ्री कितना मिला एक, फ्री कितना मिला एक। तो यहाँ पर हम छह के जगह पर इसको हम इसी स्टेटमेंट को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर बाई करेंगे पांच तो हमें मुफ्त कितना मिलेगा, तो हमें मुफ्त मिलेगा यहाँ पर वन फ्री। ठीक है, तो यहाँ पर जो discount का परसेंट आएगा वो कितने का आएगा, एक का discount कितने के ऊपर में, छह के ऊपर में, और एक बटे छह इंटू सौ, यानी ये हमारा कुल मिलाकर होगा सोलह पॉइंट छह छह परसेंट का discount होगा। तो बोला गया सबसे कम यहाँ पर किसके पास में है, तो इसके पास में है, यानी कौन सा ऑप्शन है, तो फोर्थ वाला ऑप्शन है, और फोर्थ वाला आपको कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में, ये हमारा करेक्ट आंसर।
ठीक है, तो ये सवाल कंफ्यूजिंग था और ये आपके नंबर कटवा सकता था, इस बात को ध्यान में रखना, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है कि आपका नंबर कटे। दिल से, तसल्ली से, तरीके से जो है आपको यहाँ पर ऑप्शन में मेरे भाई उत्तर देना है। तो अब एक सवाल उसी के ऊपर में है, एक स्टोर अपनी सामान बेचने के लिए निम्नलिखित तीन योजनाओं की घोषणा करता है, कौन सा जो है अधिकतम छूट देता है? आप किसी उत्तर का जो है यहाँ पर किसी भी सवाल का उत्तर कमेंट बॉक्स में दे या ना दे मेरे भाई, इसका तो यहाँ पर आपको जरूर देना है। ये सवाल का आंसर हर बच्चा कमेंट बॉक्स में देगा। अगर आपने इसका उत्तर दे दिया तो यूं समझ लीजिए हम समझ गए कि आपको सब कुछ आ गया है। हम समझ गए मेरे भाई यहाँ पर कि आप पूरा जो है कंप्लीट पढ़ चुके हैं और आपको जो कंप्लीट है मेरे भाई वो आ चुका है। ठीक है, चलिए बहुत शानदार। साथ में हम आपको बैच के बारे में भी भाई बता दें तो देखिए हमारा जो है आपको सात फरवरी से 2024 से न सिर्फ आपका मैथ्स का बल्कि हर एक सब्जेक्ट का स्पेशल बैच आ रहा है। मैथ्स में मैथ्स स्पेशल मेरे से, विक्रमजीत सर का रीजनिंग स्पेशल, प्रशांत सर का इंग्लिश स्पेशल हमारा, शिवान सर का जीएस स्पेशल। लेकिन इन सभी स्पेशल से लेने से बेहतर है आप हमारा कॉम्बो बैच लीजिए। हर किसी का स्पेशल हमारा एक एक हज़ार रुपये का है और आपका कंप्यूटर आपका पाँच सौ का, यानी कुल मिलाकर हो गया पैंतालीस सौ। लेकिन पैंतालीस सौ का जो कोर्स है वो आप लोगों के लिए कॉम्बो बैच लेने पर पड़ता है सत्ताईस सौ रुपये का। सत्ताईस सौ का सिर्फ बैच नहीं मिलता आपको, सत्ताईस सौ के अंदर में आपको एक कंप्लीट कोर्स मिलता है, सभी बेस्ट टीचर्स मिलते हैं एक ही प्लेटफॉर्म पे, जहां पर आपको दस जगह भटकने की आवश्यकता नहीं है। एक बढ़िया टाइम टेबल के साथ में आप अपनी तैयारी बिल्कुल शून्य लेवल से कर सकते हैं और बढ़िया से पढ़ाई कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। तो आराम से आप हमारा ज्वाइन करिए combo batch RJ Vikramjit application download करके और यहाँ से पूरा का पूरा लाभ उठाइए। ठीक है, आज के सेशन में हमारे लिए इतना ही है और इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। और बाकी आज की जो हमारी पीडीएफ है, ऐसी वाली पीडीएफ आप लोगों देख सकते हैं यहाँ पे, ये जो प्रिंटेबल पीडीएफ है, तो हम इसको टेलीग्राम पर अपलोड करवा देंगे, जैसे हम डेली अपलोड करवाते हैं। तो आप यहाँ पर इसको टेलीग्राम से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। हमारे दोनों टेलीग्राम है, rankers gurukul, maths by aditya Ranjan, ठीक है, दोनों के लिंक भी दिए गए हैं, तो आप यहाँ पर आराम से सेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, बढ़िया से आप लोग पढ़ाई करिए, मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में हैं। भगवान बहुत तरक्की दे आप लोगों को, बहुत कामयाबी दे, आप लोग बहुत आगे बढ़ें। मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.